नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका स्टडी फॉर civil services में। देखिए स्टडी फॉर civil services के छात्र हैं तो ये वाला टेलीग्राम जरूर ज्वाइन करके रखिए। यूट्यूब चैनल में हमारे साथ है तो भी ये वाला टेलीग्राम ज्वाइन करना बहुत ज्यादा जरूरी है। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट, सारे मोस्ट इंपॉर्टेंट पिक्स, सारा रिवीजन सब कुछ यहाँ पे बताया जाता है। टेस्ट को ध्यान से अटेम्प्ट करिए और बताइए कितना स्कोर आपने किया है, कितने सही किए हैं टोटल क्वेश्चन में से। सभी लोग अपना अपना स्कोर जरूर कमेंट करिए। तेरह जून दो हजार इक्कीस को यूपीपीएससी का पीसीएस एग्जाम है और RO ARO का जो यूपीपीएससी वाला है एक अगस्त दो हजार इक्कीस को एग्जाम है। दोनों के लिए पेड ग्रुप, फुल पेड ग्रुप भी चालू हो चुके हैं, टेस्ट सीरीज वाला पेड ग्रुप भी चालू हो चुका है। इन नंबर पे आप कॉल कर सकते हैं या फिर व्हाट्सएप कर सकते हैं eight five six four double eight zero five zero nine six nine six zero six zero eight nine पे, या फिर मुझे डायरेक्टली व्हाट्सएप कर सकते हैं seven eight three six nine two six one eight पे किसी जानकारी।
दोस्तों UP PCS PRE 2021 के लिए ये सेक्शनल मॉक टेस्ट पेपर आप यहाँ देख रहे हैं। साइंस का पूरा टेस्ट है और टोटल इसमें 100 जो बहुविकल्पीय प्रश्न है उन्हें आप देखने वाले हैं। इन 100 MCQs के माध्यम से आप रिवीजन भी कर सकते हैं और अपनी तैयारी को एक बार परख भी सकते हैं। देखिए, अगर आपको पेड कोर्सेज ज्वाइन करने हैं तो ये इसमें नंबर दिया है, आप नोट कर लीजिएगा। और जो फ्री वाला टेलीग्राम का चैनल है, कम से कम उससे जुड़े रहिए, वहाँ आपका ढेर सारा लाभ होगा। और पहला प्रश्न देखिए, इस पहले वाले प्रश्न में ये कहा जा रहा है कि select the correct option from the following. यहाँ फाइलम दे रखा है और उससे जुड़े हुए जो वॉर्म्स हैं यानी कीड़े हैं उनके नाम दिए हैं। तो कौन सा कीड़ा किस फाइलम से मैच करता है, मैच करता भी है या नहीं करता है, ये आपको देखना है, इसमें से सही ढूंढना है। तो देखिए, फाइलम प्लेटीहेलमिन्थीज है, थ्रेड वॉर्म उससे कनेक्टेड है। फाइलम एस्केहेलमिन्थीज है, उससे फाइलेरिया वॉर्म जुड़ा हुआ है। और फाइलम एनिलिडा को आप देख रहे हैं, इससे नेरिस का कनेक्शन है। इस प्रकार से दिया है। बताइए इसमें से सही कौन सा होगा। और इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। नीचे वाले दोनों एकदम परफेक्ट है, लेकिन ये वाला गलत है। प्लेटीहेलमिन्थीज से थ्रेड वॉर्म का कनेक्शन कहाँ से हो जाएगा? प्लेटीहेलमिन्थीज काफ़ी बड़ा फाइलम है और उससे अगर आप जोड़ना ही चाहते हैं तो सिस्टोसोमा को जोड़ सकते हैं। ठीक, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड को देखिए, which of the following is not a fish. इसमें से कोई एक जो है वो मछली नहीं, ठीक है, और वो कौन सी है? फिस्टुलारिया है, एकनीस है, टेट्रोडॉन है या मैक्सिन है? इसमें से कौन सी होगी जो कि मछली ना हो? और इसका जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें बाकी जो है वो फिश है, लेकिन ये वाली जो है ये फिश नहीं है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर थर्ड, यहाँ पे पिंक वार्म के विषय में कहा जा रहा है कि वह एक हार्मफुल इंसेक्ट है जो कि एक प्रमुख फसल को नुकसान पहुंचाता है। उस फसल का नाम आपको बताना है। और दूसरा जो वार्म है वो चने की फसल यानी जो ग्राम की कॉर्प होती, कॉर्प होती है उसको हानि पहुंचाता है। तो इसमें कौन सा पेयर सही होगा? गुलाबी कीड़ा किस फसल को नुकसान पहुंचाता है और चने की फसल को नुकसान पहुंचाने वाला जो कीट है वो कौन सा है? नीचे गन्ना और घुन दिया है, कपास और कटुआ है, आम और घोरा है और मटर और सुरहरी है। इस प्रकार से आप देख रहे हैं। इसका जो करेक्ट आंसर है वो कॉटन और कटवार्म हो जाएगा। यानी ये जो पिंक वार्म होता है ये कॉटन की जो कलियां होती हैं, मतलब कपास में जब कली लगती है फिर फल निकलने का जब टाइम होता है फूल होने के बाद, तो फल के अंदर ही रुई होती है और रुई ही उपयोगी है, तो वो उसी को ख़राब कर देता है, तो फसल पूरी बर्बाद हो जाती है। और ये जो कीड़ा है जिसे कि आप यहाँ पे कटवार्म यानी कटुए के तौर पे देख रहे हैं, ये चने की फसल का जो फूल वाला हिस्सा होता है और फली वाला हिस्सा होता है उसी को खा लेता है। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर। यहाँ ये कहा जा रहा है कि मल्टी सेलुलर जो ग्लैंड्स हैं यानी बहुकोशिकीय ग्रंथियां, उनके बारे में इनकरेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो यहाँ नलिकाकार ग्रंथि जो है वो श्वेत ग्रंथियां होती हैं, मतलब श्वेत ग्रंथियों का जो आकार है, शेप है, वो इस प्रकार का होता है। इसके बाद संयुक्त नालावत जो कूपकीय ग्रंथियां होती हैं ये स्तन ग्रंथियां होती हैं, और गोलाकार आकार जो है वो तैल ग्रंथि यानी जो ऑयल ग्लैंड्स होती हैं उनका होता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से इनकरेक्ट कौन सा है।
और इसे अगर देखा जाए तो इसका सी वाला हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला और तीसरा, पहला और तीसरा इसमें इनकरेक्ट है और हमें गलत ही चाहिए था। देखिए जो गोलाकार ग्रंथियां होती हैं वो लार ग्रंथियां होती हैं और नलिकाकार जो होती है मतलब ट्यूबुलर ग्लैंड्स जो होती है वो ऑयल ग्लैंड्स होती हैं, ठीक, उनका शेप इस प्रकार का होता है। इसके बाद next question number fifth, which of the following is not an example of saturated fatty acid. मतलब जो संतृप्त वसीय अम्ल होते हैं उसका कौन सा इसमें से एक एग्जाम्पल नहीं है, एक से ज़्यादा भी हो सकता है। तो लॉरिक एसिड है, इसके अलावा लाइनोलिक एसिड है और पामिट, पामिटोलिक एसिड है और पॉमिटिक एसिड है। ये नाम दिए हुए मिलते जुल, मिलते जुलते हुए नाम है, तो इसमें ध्यान दीजिएगा। कौन सा उदाहरण नहीं है वो आपको चुनना है, पूरा प्रश्न आपके सामने है। और फिफ्थ वाले का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा, मतलब दूसरा और तीसरा इसमें ये सैचुरेटेड फैटी एसिड का उदाहरण नहीं है, बल्कि ये अनसैचुरेटेड जो फैटी एसिड होते हैं उनका एग्जाम्पल है, ठीक है। और जो ना हो वही हमें चुनना था, बाकी जो दोनों ऊपर वाले हैं वो एकदम परफेक्ट है, इसका बी वाला आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स को देखिए, लिस्ट वन को लिस्ट टू से आपको मैच कराना है और यहाँ जो कोड दिया हुआ है उससे चुनना है कि कौन सा सही उत्तर है। तो यहाँ प्रोटीन्स दिए हुए हैं, मतलब स्ट्रक्चरल प्रोटीन है, रेगुलेटरी प्रोटीन है, मोबिलिटी प्रोटीन है और इसके अलावा डिफेंसिव प्रोटीन है। ये रक्षात्मक, संरचनात्मक, इस प्रकार से इनकी श्रेणी है। अब इसमें आपको जो लिस्ट टू है उससे मैच कराना है। इंसुलिन, ग्लूकेगॉन है, एक्टिन, मायोसिन है, लिम्फोसाइट, थ्रोम्बिन है और कोलेजन और इलास्टिन है। इसका देखिए जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से ए वाला ही सही है, मतलब मैचिंग उसी तरीके से सही होगी। कहने का मतलब यह है कि यहाँ जो संरचनात्मक प्रोटीन है उनको अगर देख, नियामक प्रोटीन की अगर बात करें तो वो इंसुलिन और ग्लूकेगॉन हो जाएंगे। बॉडी के, बॉडी का जो सिस्टम होता है उसको रेगुलेट करने का काम करते हैं। गतिशील प्रोटीन जो है उसमें एक्टिन और मायोसिन का नाम आता है और रक्षात्मक जो डिफेंसिव प्रोटीन होते हैं उसमें लिम्फोसाइट और थ्रोम्बिन आप देख सकते हैं। तो इस हिसाब से इसका ए वाला परफेक्ट है। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर सेवन आपके सामने है और इसमें कहा जा रहा है कि करेक्ट ऑप्शन चुनिए। तो विटामिन के बारे में दे रखा है, विटामिन बी वन की कमी से बेरी बेरी हो जाता है, विटामिन बी थ्री की कमी से पेलाग्रा, बी फाइव की कमी से इनफर्टिलिटी यानी बांझपन हो जाता है और बी सिक्स अगर कम हो जाए तो खून की कमी हो जाती है। तो आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। और इसका डी हो जाएगा। डी का मतलब ये है कि इसमें पहला और चौथा तो एकदम परफेक्ट है, लेकिन ये जो दो बीच वाले हैं ये इसमें गड़बड़ है। मतलब बी थ्री जो है उसकी कमी से बांझपन यानी इनफर्टिलिटी वाली जो कंडीशन है वो हो जाती है और बी फाइव की कमी से पेलाग्रा हो सकता है, ठीक, ये बात है। तो विटामिन बी की फैमिली सबसे लंबी चौड़ी है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर एट को देखिएगा, इसमें लिस्ट वन को लिस्ट टू से आपको मैच कराना है। एक तरफ विटामिन के नाम दिए हैं, दूसरी तरफ उनका जो साइंटिफिक नेम है वो दिया हुआ है। सिर्फ इंसानों और जानवरों के ही साइंटिफिक नेम नहीं होते हैं, बल्कि जो विटामिन होते हैं उनके भी साइंटिफिक नेम दे रखे हैं। तो जो कॉमन नेम होता है vitamin A B C D जो अल्फाबेट है वो हम लोग पढ़ लेते हैं, लेकिन इसका जो केमिकल कॉम्बिनेशन वाला नेम है वो पता होना चाहिए। तो यहाँ पे विटामिन ए है, विटामिन डी है, विटामिन ई है और के है। टोकोफेरॉल, कैल्सीफेरॉल, रेटिनॉल और नेप्थो, नेप्थोक्विनोन करके दिया हुआ है। इसमें से आपको देखना है। प्रश्न पूरा आपके सामने है और इसे देख लीजिए, इसके जो विकल्प हैं वो भी आपके सामने है।
देखिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से बी वाला हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि तीसरा, दूसरा, पहला, चौथा, उसी के हिसाब से इसको मिला लीजिए। विटामिन ए जो है उसको रेटिनॉल कहा जाता है, विटामिन डी जो है उसको कैल्सीफेरॉल कहते हैं, ई वाले को टोकोफेरॉल और के वाले को नेप्थोक्विनोन। ये इसका सही मैच है। Next question number nine, select the correct option. अब इसमें ऑड जो है वो आपको चुनना है, करेक्ट कौन सा है जो ऑड होगा यानी इनसे अलग होगा। तो अलग कौन सा है, यहाँ विटामिन ए दिया है, बी दिया है, सी दिया है और ई, ई दे रखा है। तो वसा में घुलनशील विटामिनों के बारे में आपने सुना होगा और जल में घुलनशील जो विटामिन होते हैं उनके बारे में सुना होगा, उसी के आधार पे आपको यहाँ डिफरेंस करना है। और इसे अगर आप देखें तो इसका जो करेक्ट आंसर है क्वेश्चन नंबर नाइन का वो बी वाला हो जाएगा, विटामिन बी इससे अलग हो जाएगा। ठीक, ये इसमें से ऑड है। किस प्रकार से, तो वसा में घुलनशील विटामिन जो है उसमें आप विटामिन ए को देखते हैं, इसके बाद विटामिन डी को देखते हैं और विटामिन ई को देखते हैं। और वसा में न घुलने वाले जो विटामिन होते हैं उसमें आप विटामिन बी को देखते हैं। ये जल में घुलने वाला होता है और इसीलिए बॉडी में स्टोर नहीं होता है, तो इसमें ऊपर से हमें लेने की आवश्यकता होती है। ठीक है, इसी प्रकार का सी वाला भी होता है। आजकल कोविड के दौर में सभी लोग बहुत ज़्यादा मल्टीविटामिन और जो विटामिन सी की टैबलेट्स हैं वो चूस रहे हैं, खा रहे हैं, तो ये इम्यूनिटी बढ़ाने का तरीका है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर टेन को देखिएगा, इसमें कहा जा रहा है कि which of the following fibre is not suitable in water, soluble in water. मतलब इसमें से कौन से जो फाइबर्स हैं वो वाटर में सॉल्युबल नहीं है, घुलनशील नहीं है। तो म्यूसिलेज का नाम दिया है, पैक्टिन है, लिग्निन है और गम है। आप ये बताइए इसमें से कौन सा होगा जो घुलनशील ना हो, वो आपको देखना है। और इसे अगर देखा जाए तो सी वाला एकदम परफेक्ट है, इसमें लिग्निन जो है ये घुलता नहीं, पानी, पानी में घुलने वाले अगर आप रेशों को देखेंगे तो म्यूसिलेज का नाम आता है, पैक्टिन और गम भी इसी में शामिल है और अघुलनशील में ये शामिल है लिग्निन। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर इलेवन को देखते हैं। निम्नलिखित में से सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो दाल में पाया जाने वाला प्रोटीन जो होता है वो ग्लाइडिन होता है, अनाज में जो प्रोटीन होता है वो ग्लूटेनिन होता है। इसके बाद ग्लूटेन, ग्लूटेनिन्स का पूरा परिवार होता है। उसके बाद मक्के में पाया जाने वाला जो प्रोटीन होता है वो जीन कहलाता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। क्वेश्चन नंबर इलेवन बी वाला हो जाएगा, यानी दूसरा और तीसरा। दालों में पाया जाने वाला जो प्रोटीन है वो प्रोले, प्रोलेमीन्स करके नाम उसका होता है। और इसमें अगर देखा जाए तो जो दूसरा और तीसरा है वो सही है। ग्लूटेनिन को आप देख रहे हैं कि अनाज में जैसे कि गेहूं है तो गेहूं का जो आटा होता है उसमें पाया जाता है। और जीन्स की अगर बात करें तो ये मेज़ का होता है। आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व को देखिएगा। Choose the incorrect option from the following. Chromium जो है ये वृक्कों में पथरी बनने से रोकता है, जो किडनी के स्टोन्स होते हैं उसमें ये प्रोटेक्शन देता है। और बोरान हड्डियों के बनने में सपोर्ट करता है। मैग्नीशियम इंसुलिन हार्मोन का जो काम होता है उसको प्रभावित करता है। आप ये बताइए कि इसमें से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन कौन सी है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व जो है इसका सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि इसमें गलत पहला और तीसरा है, ये वाला गलत है और ये वाला गलत है। सुनने में अच्छा लग रहा है लेकिन गलत है। मैग्नीशियम जो होता है वो वृक्कों में स्टोन, मतलब जो किडनी स्टोन होते हैं उनमें रो, उनको रोकता है, बनने से रोकता है। और क्रोमियम ये इंसुलिन हार्मोन की जो कार्यप्रणाली होती है उसको प्रभावित करने का काम करता है, उल्टा दे रखा है। इसके बाद तेरहवें नंबर के क्वेश्चन को देखिएगा, which one of the following is not a phosphoric phosphorus rich food item, मतलब इसमें से कोई एक जो है वो फास्फोरस प्रचुर खाद्य पदार्थ नहीं है। और दूसरे वाले में पूछा जा रहा है कि which of the following food had highest calcium content, मतलब इसमें से कौन सा ऐसा खाद्य है जिसमें कि उच्च मात्रा में कैल्शियम कंटेंट पाया जाता है। तो इसमें देखकर बताइए, सोयाबीन और ज्वार दिया है, इसके अलावा गाजर और मक्का है, नारियल गेहूं है, मूंग दाल और बाजरा है। तेरहवें का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। यहाँ नारियल और गेहूं वाला जो कनेक्शन है, मतलब पेयर है, वो सही है। फास्फोरस से प्रचुर खाद्य पदार्थ इसमें से कौन सा नहीं है, तो नारियल इसमें से नहीं है, बाकी जितने आप तीनों देख रहे हैं उसमें फास्फोरस पाया जाता है। इसमें भी पाया जाता है लेकिन कम मात्रा में होता है। और कैल्शियम की मात्रा सर्वाधिक इसमें से अगर देखा जाए, ये नहीं है कि गेहूं में ही मैक्सिमम होती है, लेकिन इसमें जो ऑप्शन दिए हुए हैं उसमें गेहूं में ही सर्वाधिक दिखाई दे रही है, तो सी वाला ऑप्शन है। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन को देखिएगा। यहाँ पर चार विकल्प दे रखे हैं, सही आपको तलाशना है। तो एंटेरोकाइनेस एंजाइम है और ये करता क्या है, तो यह मंड को माल्टोज शर्करा जो है उसमें चेंज करता है। एमेलोप्सिन एंजाइम है और ये ट्रिप्सिनोजन को सक्रिय करके जो ट्रिप्सिन होता है उसमें कन्वर्ट करता है। इसके बाद आर्जिनेस एंजाइम है, तो ये आर्जिनेनिन जो अमी, अमीनो अम्ल होते हैं या अमीनो एसिड होते हैं उनको यूरिया में कन्वर्ट करता है। और लाइपेज एंजाइम जो होता है ये शेष जो वसा होती है उसको वसीय अम्ल और ग्लिसरॉल में कन्वर्ट करता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न पूरा आप देख रहे हैं और इसमें सभी सही नहीं हो सकते, कोई दो सही होगा। इसका डी हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि तीसरा और चौथा इसमें सही है, लेकिन ऊपर वाले दोनों गलत हैं। जो एमाइलोप्सिन एंजाइम होता है वो मंड को माल्टोज शर्करा में कन्वर्ट करने का काम करता है, और जो एंटेरोकाइनेस करके आप देख रहे हैं ये ट्रिप्सिनोजन को जो एक्टिव ट्रिप्सिन होता है उसमें कन्वर्ट करने का काम करता है। तो उल्टा दिया हुआ है, इसीलिए ऊपर वाले दोनों गलत है। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन को देखिए। यहाँ पर कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से रस का स्राव केवल रसायन उद्दीपन के द्वारा होता है। तो ये कौन सा रस है जिसका स्राव केवल रसायन के उद्दीपन के द्वारा होता है? और उसके साथ ये पूछा है कि इंसुलिन का निर्माण निम्नलिखित में से किस कोशिका में होता है। ये अग्न्याशय की जो लैंगरहैंस दीपिकाएं होती हैं वहां से निकलता है, लेकिन उसमें भी अल्फा बीटा गामा करके होती है, तो उसमें से कौन सी, ये आपको देखना है, बताइए। और क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। ये बाइल जूस होता है जो कि सिर्फ रसायन उद्दीपन से ही उत्सर्जित होने लगता है, और बीटा सेल्स जो होती हैं उससे इंसुलिन का निर्माण होता है। इसके अलावा जो दो और सेल्स हैं यानी अल्फा और गामा, उनके बारे में भी आपको इन्फॉर्मेशन पता होनी चाहिए। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन को देखिएगा। इसमें यह कहा जा रहा है कि मनुष्य के अंगूठे में किस प्रकार की संधि पाई जाती है, ज्वाइंट की बात हो रही है, और घुटने की हड्डी में कौन सी संधि पाई जाती है। जो हमारे घुटने होते हैं वहां भी ज्वाइंट होता है, सबसे परफेक्ट ज्वाइंट होता है, तो उसमें भी पूछा जा रहा है। नीचे दिया हुआ है सैंटल संधि और कब्जा हिंद संधि। इसके बाद खूंटी संधि और कंडुक खल्लिका संधि है, मतलब इसमें नाम थोड़े विचित्र हैं तो इसका जो अंग्रेजी वर्जन है उसे आप देख सकते हैं। सैंडल संधि है और कंदुक खल्लिका संधि है। इसके बाद खूंटी और कब्जा है। ये दरवाजे में जैसे खूंटी लगती है और कब्जा लगता है, उससे जोड़ा जाता है, चौखटे से दरवाजे को जोड़ा जाता है, उसी से सब आधार बनाया गया। तो आप ये बताइए ज्वाइंट कौन सा इसमें पेयर जो है वो परफेक्ट, इसका ए हो जाएगा। ए का मतलब यह है कि सैंडल ज्वाइंट है और कब्जा हिंज, यानी जो हिंज ज्वाइंट है उसके तौर पे आप देख रहे हैं, ये सैडल ज्वाइंट है और हिंज ज्वाइंट।
जब ना समझ में आए साइंस के जो वर्ड होते हैं या टर्म होते हैं तो उसका जो अंग्रेजी वर्जन है उसको देख लेना चाहिए। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 17 को देखिए। यहाँ पे लाल रक्त कणिकाओं से संबंधित सही विकल्प का आपको चयन करना है। तीन स्टेटमेंट दे रखे हैं। तो पहले वाले में बोला जा रहा है कि लाल रक्त कणिकाएं जो होती हैं, मतलब जो रेड ब्लड सेल्स होती हैं, उसमें केंद्रक नहीं पाया जाता है। और सेकंड वाले में कहा गया है कि लाल रुधिर कणिकाओं में लौह युक्त प्रोटीन पाया जाता है और भ्रूणिका अवस्था या भ्रूणीय अवस्था जो होती है उसमें लाल रुधिर कणिकाओं का निर्माण बोन मैरो में होता है। और बाद में क्या होता है, बाद में कहाँ पर होता है जरा बताइएगा। तो क्वेश्चन नंबर 17 का करेक्ट आंसर क्या होगा? लाल रक्त कणिकाओं के बारे में यहाँ पे दिया हुआ है, मतलब आरबीसी की बात हो रही है। और क्वेश्चन नंबर 17 का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा। पहला और दूसरा तो सही है, लेकिन ये वाला जो दिया हुआ है ये गलत। लाल रक्त कणिकाओं के निर्माण की बात अगर की जाए तो जो भ्रूण अवस्था होती है, मतलब छोटे बच्चे जब भ्रूण अवस्था में अभी अपने माँ के गर्भ में होते हैं तो उस समय जो उनका रेड ब्लड सेल्स का फॉर्मेशन है वो प्लीहा में होता है, यकृत में भी होता है, प्लीहा में भी होता है, जो कि एक पतली झिल्ली होती है। और बाद में जब बड़ा हो जाता है इंसान और एक परिपक्व अवस्था में होता है तो उस समय बोन मैरो के अंदर इसका जो फॉर्मेशन है वो होता है। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका पहला वाला सही था। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 18, सही विकल्प का आपको चयन करना है तो सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. फुफ्फुस सिरे में अशुद्ध रक्त प्रभावित प्रवाहित होता है, यहाँ पे पल्मोनरी वेंस जो है उसके विषय में कहा जा रहा है। तो impure bloods blood flow to pulmonary vein. इसके बाद प्योर ब्लड जो होता है इसका फ्लो कहाँ पे होता है, ये पल्मोनरी जो आर्टरी होती है उसमें होता है। और blood without red blood blood corpuscles is called lymph, मतलब इसमें ये कहा जा रहा है कि बिना लाल रक्त रक्त कणिकाओं का जो रक्त होता है उसको लसिका कहा जाता है। लसिका की परिभाषा दी हुई है, लिम्फ उसको अंग्रेजी में कहते हैं। तो यहाँ पर आपको सही विकल्प की तलाश करनी है और तीन स्टेटमेंट आप देख रहे हैं। देखिए इसका करेक्ट आंसर सी हो जाएगा। इसमें सही चाहिए था और सिर्फ इसका जो तीसरा वाला है वही सही है, ऊपर वाले दोनों गलत हैं। फुफ्फुस धमनी जो होती है उसमें अशुद्ध रक्त बहता है और जो फुफ्फुस सिरा होता है उसमें शुद्ध रक्त प्रवाहित होता है। यहाँ रिवर्स दे दिया, उल्टा दे दिया है। ठीक, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखते हैं, माफ कीजिएगा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन को देखते हैं। सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. लसिका में रुधिर की तरह ग्लूकोज, यूरिया, एमिनो एसिड, लवण और प्रतिरक्षी पाए जाते हैं। लसिका कोशिकाएं कार्टिलेज, स्पाइनल कॉर्ड और मस्तिष्क में पाई जाती हैं और लसिका घाव भरने में सहायता करती हैं। यहाँ पे लिम्फ के जो कार्य हैं या उनके जो गुण हैं वो दिए हुए हैं। आप ये बताइए कि उसके बारे में करेक्ट कौन सा है। और क्वेश्चन नंबर 19 का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी का मतलब ये है कि पहला और तीसरा इसमें करेक्ट है, लेकिन जो बीच वाला है दूसरा वाला वो गलत है। लसिका कोशिकाएं कार्टिलेज, स्पाइनल कॉर्ड और मस्तिष्क में नहीं पाई जाती और यहाँ दे रखा है कि पाई जाती हैं। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी को देखिएगा। Which of the following brings blood from the heart wall, मतलब इसमें से कौन सा जो है वो हार्ट जो ब्लड होता है उसको हार्ट वाल से ले आने का काम करता है। और हृदय की दीवार किस चीज़ की बनी होती है वो भी आपको बताना है। मतलब हार्ट वॉल के बारे में यहाँ दो स्टेटमेंट है और उसमें आपको पेयर चुनना है। तो कोरोनरी जो धमनी होती है यानी आर्टरी होती है, उसके अलावा एपिकार्डियम और कोरोनरी शिरा माइकोकार्डियम, मायोकार्डियम इसको कहा जाता है, कोरोनरी धमनी और एंडोकार्डियम, और इसी प्रकार से कोरोनरी शिरा और उपर्युक्त सभी का भी विकल्प दिया है। उपर्युक्त सभी का मतलब ये होगा कि ये तीनों इसमें सही हो जाएंगे अगर आप इसको चुनते हैं। अब ये बताइए कि इसमें सही कौन सा है। और क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी का जो करेक्ट आंसर है वो डी वाला ही है, मतलब कोरोनरी वेन जो होती है और इसके अलावा यहाँ आप देख रहे हैं कि ऑल ऑफ एबव का जो ऑप्शन है वो सही है।
इसमें अगर देखा जाए तो जो एपिकार्डियम, मायोकार्डियम और एंडोकार्डियम है, इन तीनों का उपयोग किया जाता है हार्ट की जो वॉल होती है उसको उसके फॉर्मेशन में। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन को देखते हैं। इसमें आपको जो सेलेक्ट करेक्ट ऑप्शन है उसको सेलेक्ट करना है। पहले वाले स्टेटमेंट में कहा जा रहा है कि पेंट निर्माण उद्योग में काम करने वाले व्यक्तियों को ब्लैक लंग नाम का जो रोग है वो हो जाता है। ठीक, अम्ल वर्षा वनस्पति को नष्ट कर देती है क्योंकि उसमें नाइट्रिक अम्ल होता है। नाइट्रिक अम्ल की वजह से जो पेड़ पौधे हैं उनको नुकसान पहुंचता है। जीवाणुओं को नष्ट करने के लिए क्लोरीन गैस का इस्तेमाल किया जाता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। और इसका अगर देखा जाए सही विकल्प की तलाश करनी थी, केवल तीसरा वाला सही है। ठीक है, केवल तीसरा वाला सही है और बाकी गलत है। कोयले की खदान में काम करने वाले जो व्यक्ति होते हैं उनको ब्लैक लंग रोग होता है और यहाँ दे रखा है कि पेंट निर्माण उद्योग में काम करने वाले लोगों को होता है, तो इसलिए पहला वाला गलत है। और अम्ल वर्षा वनस्पति को इसलिए नष्ट करती है क्योंकि उसमें अगर देखा जाए तो सल्फ्यूरिक अम्ल होता है और ये नष्ट करने का कारण है। ठीक, तो इसका सिर्फ तीसरा सही है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू को देखिएगा, यहाँ पे इनकरेक्ट जो ऑप्शन है वो चूज करना है। तो फ्रेयॉन जो गैस होती है उसका इस्तेमाल प्रशीतक के रूप में यानी रेफ्रिजरेटेंट के रूप में किया जाता है। और हरे फल, फल जो होते हैं उनको कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एसिटिलीन गैस इस्तेमाल की जाती है। मिथाइल सैलिसिलिक एसिड का साधारण नाम एस्पिरिन है। तो आप ये बताइए कि इसमें से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन कौन सी है और इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी का मतलब ये है कि दूसरा और तीसरा इसमें गलत है। फ्रेयॉन का इस्तेमाल प्रशीतक के रूप में किया जाता है और हरे फलों को कृत्रिम रूप से पकाने के लिए एथिलीन गैस का इस्तेमाल किया जाता है। ठीक, यहाँ पे पहला वाला सही था तो पहले वाले को छोड़ देते हैं, लेकिन दूसरा और तीसरा इसीलिए गलत है। और जो एसिटिल सैलिसिलिक एसिड होता है उसका नाम एस्पिरिन है और यहाँ पर नाम किसका दिया है, मिथाइल का दिया है, तो ये दोनों गलत है। आगे बढ़ते हैं, इसका बी वाला करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री को देखिएगा, select the correct option. Wilhelm Ostwald को हवा में मौजूद अक्रिय गैसों की खोज के लिए 1904 ईस्वी में नोबेल पुरस्कार से नवाजा गया था। सर विलियम रैमजे को रेडियो एक्टिव एलिमेंट्स की खोज के लिए या जो सबस्टेंसेस हैं उनकी खोज के लिए 1908 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। अर्नेस्ट रदरफोर्ड को उत्प्रेरक की खोज के लिए 1909 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। तो नोबेल प्राइज पाने की जो डेट है साथ में किस लिए दिया गया था वो यहाँ महत्वपूर्ण है, देखकर बताइए सही कौन सा है। और इसमें अगर आप देखें तो कुछ भी सही नहीं है, सभी जो है वो गलत दिए हुए हैं। सही क्या है, जो विलियम रैमजे थे उनको हवा में मौजूद जो अक्रिय गैसें हैं उनकी खोज के लिए 1904 में नोबेल पुरस्कार दिया गया था। उससे पहले लोगों का ऐसा मानना था कि जो हमारा एटमॉस्फेयर है उसमें ये जो इनर्ट गैसेज हैं ये नहीं पाई जाती, लेकिन इन्होंने बताया कि नहीं पाई जाती और उन्होंने सिद्ध किया था, इसी एवज में इन्हें नोबेल पुरस्कार दिया गया था। इसके बाद अर्नेस्ट रदरफोर्ड जो थे उन्हें रेडियो एक्टिव जो सबस्टेंसेज होते हैं उनकी खोज के लिए 1908 में नोबेल पुरस्कार मिला था। विलियम या विल्हेम ओस्टवाल्ड इन्हें कहा जाता है, ये उत्प्रेरक की खोज के लिए 1909 में नोबेल पुरस्कार प्राप्त किए थे। ये बात है, तो इसका डी वाला करेक्ट। इसके बाद 24 को देखते हैं, select the correct option. Black zinc है, इसके अलावा क्विक सिल्वर है और कैलोमस है और फॉस्जीन है, इस प्रकार से दिया है।
इनका जो रासायनिक नाम है वो सामने दिया हुआ है। तो ब्लैक जिंक को मर्क्यूरिक क्लोराइड कहा जाता है, क्विक सिल्वर जो होता है इसको मर्क्यूरस क्लोराइड कहा जाता है। नाम में थोड़ा थोड़ा अंतर है, लेकिन ध्यान देना है आपको। कैरोमल ये जिंक सल्फाइड होता है एक्चुअली, और फॉस्जीन को कार्बोनिल क्लोराइड कहा जाता है। जहरीली गैस है फॉस्जीन, आप जानते हैं। तो इसमें से सही कौन सा है? सभी सही नहीं है, तीन तो गलत ही है, एक सही होगा, कौन सा है? और 24 को अगर आप देखें तो इसका डी वाला सिर्फ सही है। फॉस्जीन को कार्बोनिल क्लोराइड कहा जाता है, ये सही बात है। ब्लैक जिंक ये जो नाम है ये जिंक सल्फाइड का है, क्विक सिल्वर ये मरकरी को कहा जाता है, और कैलोमल जो है ये मर्क्यूरिक क्लोराइड का नाम है। तो इसमें ऊपर वाले तीनों गलत। आगे बढ़ते हैं, इसका डी वाला हमने चुना है। प्रश्न संख्या 25 को देखिएगा, इसमें प्लास्टर ऑफ पेरिस का जो रासायनिक नाम है वो दे रखा है, लिथॉर्ज है, गैलेना है और जिप्सम है। तो देखिए प्लास्टर ऑफ पेरिस को कहा जाता है कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट, और लिथॉर्ज जो है ये लेड ऑक्साइड है, गैलेना जो है ये कैल्शियम सल्फेट होता है, और जिप्सम जो है ये लेड सल्फाइड होता है। तो इसमें सही वाला कौन सा है? जो सही विकल्प है उसकी तलाश आपको करनी है। देखिए ऊपर वाले दोनों तो सही है, लेकिन बाकी जो नीचे के तीसरे और चौथे नंबर पर दे रखा है वो गलत है। तो इसीलिए हम ए का चयन करते हैं, क्योंकि हमें सही चाहिए था। गैलेना को लेड सल्फाइड कहा जाता है, ये लेड का अयस्क है, मतलब और है, ये आप जानते हैं। और जिप्सम जो है ये कैल्शियम सल्फेट होता है। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 26 को देखिएगा। 26 में कहा जा रहा है कि सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। पहले वाले में कोबाल्ट ऑक्साइड के कारण कांच का रंग गहरा नीला हो जाता है, और सेलेनियम ऑक्साइड जो होती है उसके कारण कांच का रंग हरा हो जाता है। सोडियम क्रोमेट के कारण कांच का रंग नारंगी हो जाता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है। और क्वेश्चन नंबर 26 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, यानी दूसरा और तीसरा ये दोनों इसमें गलत है। अब ये गलत क्यों हुए? क्योंकि सोडियम क्रोमेट के कारण कांच का रंग हरा हो जाता है और सेलेनियम ऑक्साइड जो होती है उसके कारण नारंगी लाल हो जाता है। इस प्रकार से इसमें आप देख रहे हैं। नेक्स्ट आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 27, गलत विकल्प का इस, इसमें भी आपको चयन करना है। तो रॉबर्ट मिलिकन ने इलेक्ट्रॉन आवेश की खोज की थी, मतलब इलेक्ट्रॉन चार्ज जो होता है उसकी डिस्कवरी इन्होंने की थी। डी ब्रॉगली जो थे ये फ्रांसीसी थे, इन्होंने आधुनिक आवर्त सारिणी को खोजा था। और हेनरी मोजले जो थे इन्होंने इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति की खोज की थी। इलेक्ट्रॉन जो है वो दोहरा बर्ताव करते हैं, डुअल नेचर इनका होता है, कण के समान भी और तरंग के समान भी, तो वो अलग बात है। अब इसमें देखकर बताइए, जितने स्टेटमेंट दिए हैं उसमें कुछ ना कुछ खराबी दिखाई दे रही है, तो बताइए इसमें से कौन सा होगा। और क्वेश्चन नंबर 27 जो है इसका करेक्ट आंसर बी हो जाएगा, मतलब पहले वाले को छोड़कर बाकी सभी गलत है। यहाँ गलत चाहिए था ना, तो बी वाले को चुन लेते हैं। देखिए हेनरी मोजले जो है इन्होंने आधुनिक जो आवर्त सारणी है उसको खोजा था। मेंडलीफ की आवर्त सारणी उतनी व्यवस्थित नहीं थी, उसको अरेंज करने का काम इन्होंने किया था। और डे ब्रॉगली जो थे उन्होंने, आप इनका स्टेटमेंट और इनका जो प्रिंसिपल है उसे देखते ही हैं, dual nature of matter, dual nature of electron, इस प्रकार से। तो इलेक्ट्रॉन की जो तरंग प्रकृति है उसको इन्होंने खोजा था। आगे चलते हैं, पहला वाला बिल्कुल सही है तो उसको भी आप एक फैक्ट के तरीके से याद कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 28, और इसमें कहा जा रहा है कि select the correct option. Diesel का क्वथनांक परास जो है ये 250 से लेकर 350 डिग्री सेल्सियस होता है, मतलब बॉइलिंग पॉइंट की बात हो रही है। इतना टेम्परेचर देंगे तो वो चीज़ जो है वो उबलने लगेगी।
और स्नेहक तेल का जो क्वथनांक होता है वो परास, उसका परास का मतलब रेंज है, तो वो रेंज जो है वो 350 से लेकर 450 डिग्री सेल्सियस की होती है। और जो फ्यूल ऑयल होता है उसका अगर क्वथनांक देखा जाए, बॉइलिंग पॉइंट की रेंज देखी जाए तो वो 370 से लेकर 600 डिग्री सेल्सियस तक की होती है। इतना ज़्यादा टेम्परेचर देंगे तब उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो क्रॉस करेगा। देखकर बताइए सही कौन सा है, इसमें से आपको देखना है। देखिए इसका पहला और तीसरा तो ठीक इसमें दिखाई दे रहा है, पहला वाला सही है, तीसरा वाला, लेकिन ये जो स्नेहक तेल का दिया हुआ है मतलब लुब्रिकेटिंग ऑयल जो होता है उसका गलत दिया है। स्नेहक तेल का क्वथनांक परास जो होता है वो 300 से लेकर 370 डिग्री सेल्सियस होता है। 300 से वो शुरू होता है और 370 तक उसका जो बॉइलिंग पॉइंट है वो यहाँ वेरी करता है। यहाँ तक हमने देखा तो इसका करेक्ट आंसर इसमें चूंकि हमें सही चाहिए था तो सही कौन सा है, सी वाला है। इसके बाद आगे चलते हैं, question number 29, select the correct option. यहाँ तीन स्टेटमेंट दिए हुए हैं। तो विद्युत बल्ब जो होता है यानी इलेक्ट्रिक जो बल्ब होता है उसके निर्माण के लिए फ्लिंट कांच का इस्तेमाल किया जाता है। पराबैंगनी जो लैंप होते हैं मतलब अल्ट्रावायलेट लैंप्स होते हैं उसके बल्ब के निर्माण के लिए सिलिका कांच, कांच का या जो सिलिका ग्लास है उसका इस्तेमाल किया जाता है। धूपी चश्मा जो होता है उसमें क्रुक्स ग्लास का यूज़ किया जाता है, ऐसा दिया हुआ है। तो आप ये बताइए कि इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है। इसका डी हो जाएगा, इसमें जितने हैं वो सभी सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है और इसीलिए हम इसका जो डी वाला ऑप्शन है उसको चुनते हैं। इसका डी सही है। और क्वेश्चन नंबर थर्टी में देखिएगा, इसमें आपको ऑड चुनना है। यहाँ पर कुछ मोम यानी वैक्सेस के नाम दिए हुए हैं। कार्नोबा मोम है, पैराफिन मोम है, पॉम मोम है और ब्राजील मोम है। इस प्रकार से ये वैक्स के नाम है। इसमें से ऑड कौन सा है बताइए। इसका बी वाला हो जाएगा। पैराफिन वैक्स जो है वो इसमें ऑड है। क्यों ऑड है? क्योंकि कार्नोबा मोम जो है ये पाम मोम और ब्राजील मोम का ही दूसरा नाम है। यहाँ पे तीनों जो है वो असल में अलग अलग नहीं है, बाकी जो तीन आप देख रहे हैं वो एक ही प्रकार के वैक्स के तीन अलग अलग नाम है और पैराफिन उससे डिफरेंट है, तो इसीलिए इस आधार पे हमने ऑड चुना है। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी वन को देखिएगा, which of the following is a part of, यहाँ आप देख रहे हैं प्रोसेंसिफेलॉन, मतलब इसका जो पार्ट है वो इसमें से कौन सा है, और which of the following is part of rhombencephalon. आप ये बताइए कि ये जो अग्र मस्तिष्क और पश्च, पश्च मस्तिष्क होता है यानी पीछे वाला दिमाग होता है, उसके भाग के तौर पे यहाँ नीचे जो विकल्प दिए हैं उसमें से कौन सा पेयर सही। और थर्टी वन का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से डी वाला होगा, यानी सेरिब्रम और मेडुला ऑब्लांगेटा, यानी जो अग्र मस्तिष्क होता है उसका हिस्सा कौन सा है, सेरिब्रम है, और जो पश्च मस्तिष्क, मस्तिष्क होता है उसका यहाँ पर अगर हिस्सा देखा जाए तो वो मेडुला ऑब्लांगेटा है। ठीक है, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू को देखिएगा, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. अब यहाँ पर जो सूचना प्रसारण तंत्र के भाग हैं उनसे संबंधित आपको जो गलत विकल्प है उसका चयन करना है। तो केंद्रीय तंत्रिका तंत्र और उसके आगे लिखा है मस्तिष्क और मेरुरज्जु। ठीक है, मेरुरज्जु का मतलब स्पाइनल कॉर्ड होता है। परिधीय तंत्रिका तंत्र, इसके आगे लिखा है अनुकंपी तंत्र और परानुकंपी तंत्र। स्वाधीन तंत्रिका तंत्र को अगर आप देखेंगे तो इसमें क्रेनियल तंत्रिका और स्पाइनल तंत्रिका आती है। अब आप ये बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। क्वेश्चन नंबर थर्टी टू पूरा आपके सामने।
देखिए इसका बी हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि दूसरा तीसरा इसमें गलत है, दूसरा गलत है और तीसरा गलत है। क्यों? क्योंकि परिधीय तंत्रिका तंत्र, ये क्रेनियल तंत्रिका और स्पाइनल तंत्रिका का जो इसमें पार्ट है उसे आप देखते हैं, ये नर्वस सिस्टम है असल में। और स्वाधीन तंत्रिका तंत्र यानी जो ऑटोमिनस नर्वस सिस्टम है उसकी अगर बात करें तो उसमें जो अनुकंपी तंत्र है और परानुकंपी तंत्र है वो आता है। यहाँ उल्टा दे दिया है तो इसीलिए दूसरा और तीसरा गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री को देखते हैं। इसमें यह कहा जा रहा है कि मस्तिष्क का कौन सा भाग भूख, तापमान और जल के संतुलन को कंट्रोल में करता है और मस्तिष्क का कौन सा हिस्सा ऐसा होता है जो कि बुद्धिमत्ता, चेतना और स्मरण शक्ति का उत्तरदायी होता है। तो यहाँ पर सेरेब्रल पेंडिकल का नाम दिया है और सेरिबेलम का नाम दिया है, हाइपोथैलेमस ग्लैंड है और सेरिब्रम है, सेरेब्रल पेंडिकल है और सेरिब्रम है। इसी प्रकार से हाइपोथैलेमस और सेरिबेलम का नाम दिया है। सेरिब्रम अलग है और सेरिबेलम अलग है, उसको ध्यान दीजिएगा। अब इसमें से बताइए कौन सा पेयर सही होगा। और थर्टी थ्री का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। इसमें जो हाइपोथैलेमस और सेरिबेरम का नाम दे रखा है ये वाला सही है, सेरिब्रम का नाम दिया हुआ है, माफ कीजिएगा। तो इसमें आप जो देख रहे हैं मतलब मस्तिष्क का जो भूख, तापमान और जल के संतुलन को कंट्रोल करने वाला भाग है वो हाइपोथैलेमस होता है और स्मरण शक्ति के लिए उत्तरदायी सेरिब्रम होता है। Next question number thirty four, thirty four में ये कहा जा रहा है कि लिस्ट वन को लिस्ट टू से मिलाइए और बताइए कि कौन सा इसमें से कोड सही है। तो एक तरफ कॉर्प्स के नाम दिए हैं, दूसरी तरफ उसमें होने वाले रोग, और ये बहुत फेवरेट क्वेश्चन है आयोग का, तो इसको ध्यान दीजिएगा। भिंडी, गन्ना, बादाम और टमाटर ये दिया हुआ है। अब इसमें जो रोग लगता है उसमें पत्तियों की ऐंठन है यानी ट्विस्टेड लीफ है, पीली नाड़ी मोज़ेक है यानी येलो वेन मोज़ेक इसको कहा जाता है। कभी-कभी हिंदी अनुवाद जो है बहुत खतरनाक होते हैं। इसके बाद रेखा पैटर्न यानी जो स्ट्रेक पैटर्न है उसके बारे में दिया हुआ है। तृण सामान प्ररोहण मतलब इसको ग्रास शूट, ग्रॉस शूट कहा जाता है। इस प्रकार से आप देख रहे हैं। इसका जो हिंदी अनुवाद है ना उस पर मत जाइएगा, इसका जो अंग्रेजी वर्जन है उसको देखिएगा। लेडीज फिंगर जो होती है वो है शुगर केन है, आलमंड है और टोमेटो है। इसमें ट्विस्टेड लीफ वाला रोग लगता है, येलो वेन मोज़ेक है, इसके अलावा स्ट्रेक पैटर्न है और ग्लास शॉट है, इस प्रकार से दिया हुआ है। बताइए कौन सा रोग किसको लगता है? तो इसे अगर देखा जाए तो इसकी सही मैचिंग कौन सी हो जाएगी? इसका सी वाला हो जाएगा। सी का मतलब ये हुआ कि इसमें जो दूसरा, चौथा, तीसरा, पहला है उसी के हिसाब से मिला लेंगे। भिंडी में आप जानते हैं कि येलो वेन मोज़ेक जो है वो लगता है, और गन्ने की अगर बात करें तो उसमें जो तृण सामान प्ररोहण आप देख रहे हैं चौथा वाला यानी ग्रास शूट वो वाला रोग लगता है। इसके बाद जो बादाम होता है उसमें रेखा पैटर्न यानी जो स्ट्रेक पैटर्न है वो वाला रोग लगता है, और टमाटर की पत्तियों में ऐंठन की शिकायत हो जाती है। ये हमने देखा। आगे चलते हैं। वैसे पत्तियों का सिकुड़ना या छोटा होना, छोटे आकार का होना, ये जिंक की कमी को दर्शाता है, ये भी एक बात है। तो ये सभी पौधों के साथ हो सकता है। इसके बाद अगले प्रश्न को देखिए, thirty five, select the incorrect option. अब यहाँ पे विषाणुओं के द्वारा जो पशुओं को रोग हो जाता है उसके संबंध में आपको गलत विकल्प का चयन करना है। एक विषाणु का कहर पूरी दुनिया और अभी भारत अच्छे से झेल रहा है। चीन के द्वारा ईजाद किया हुआ वायरस है। चीन एकदम इस समय एकदम मस्त है, सब नाच गा रहे हैं बिना मास्क के, और भारत झेल रहा है। भारत में लोग रोज मर रहे हैं, जितने ज़्यादा मर रहे हैं उसका आधा भी गवर्नमेंट दिखा, दिखा नहीं रही है। सरकारी आंकड़े जो हैं वो रियल चीज़ को नहीं दिखा रहे।
तो छोड़ देते हैं, यहाँ विषाणुओं को देखते हैं। गाय और भैंस में होने वाला जो रिंडर पेस्ट रोग है, ये वेरियोला वैक्सीनेसा जो वायरस होता है उससे होता है। कुत्ते में होने वाला रेबीज रोग जो है, ये स्ट्रीट वायरस का नतीजा है। और गाय और भैंस में होने वाला खुरपका और मुंहपका जो होता है, फुट एंड माउथ डिजीज कहा जाता है इसको, तो उसके लिए पिकोर पिकोरना विरिडीज एप्थो वायरस जो है वो उत्तरदायी होता है। ये थोड़ा सा इसका टेढ़ा नाम है, तो इसको आप देख रहे हैं, गलत कौन सा है बताइए। और थर्टी फाइव को अगर देखा जाए तो इसका ए वाला हो जाएगा, यानी पहला इसमें गलत है। ये जो गाय और भैंस में होने वाला रिंडर पेस्ट रोग है, इसके लिए वेरियोला को बता दिया गया है, जबकि गाय और भैंस में होने वाला रिंडर पेस्ट जो है ये पैरामिक्सी विरिडिमोर जो वायरस होता है उसके द्वारा होता है। ठीक, तो ए वाला इसमें रॉन्ग है, बाकी जो नीचे वाले हैं वो सही है, तो उसको भी आपको ध्यान देना चाहिए। थर्टी सिक्स को देखिएगा, निम्नलिखित में से सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो भारतीय कवक विज्ञान के जो जनक थे उनका नाम था एम ओ ए आयंगर। भारतीय ब्रायोलॉजी के जो जनक थे उनका नाम था ई जे बुटलर। आधुनिक भ्रूण विज्ञान जो है उसके जनक वॉन मेयर थे। और आनुवंशिकता जो थी यानी आनुवंशिकी जो शाखा है विज्ञान की, उसके जनक ग्रेगर जॉन मेंडल थे। इस प्रकार से दिया है। तो आप ये बताइए करेक्ट ऑप्शन कौन सा है? फादर ऑफ जेनेटिक्स है, फादर ऑफ मॉडर्न, यहाँ आप देख रहे हैं एम्ब्रियोलॉजी है, इसके अलावा ब्रायोलॉजी को आप देख रहे हैं, फाइकोलॉजी को देख रहे हैं। बताइए थर्टी सिक्स का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें पहला, तीसरा और चौथा सही है, पहला सही है, तीसरा सही है, चौथा, लेकिन ये जो ब्रायोलॉजी का फादर दे रखा है ये वाला गलत है। भारतीय ब्रायोलॉजी के जनक जो थे वो एस आर कश्यप थे। ठीक, यहाँ पे एस आर कश्यप का नाम होगा और बुटलर का दिया है, इसीलिए ये गलत है। डी वाले को चुनते हैं, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, यहाँ पर लिस्ट वन को लिस्ट टू से आपको फिर से मैच कराना है। अब इंसानों में होने वाले रोग और उनके कारक जो वायरसेज हैं उनके नाम दिए हुए हैं, तो चेचक, मीजल्स, चिकन पॉक्स, इन्फ्लुएंजा इस प्रकार से दिया है। यहाँ पे असल में चिकन पॉक्स दो जगह दे रखा है। यहाँ अगर आप देखें तो चेचक को यानी जो चिकन पॉक्स लिख रखा है उसकी जगह स्मॉल पॉक्स होगा, इसको स्मॉल पॉक्स कहा जाता है। और चिकन पॉक्स जो है ये बड़ी माता कही जाती है, छोटी माता बड़ी माता के नाम से ये हमारे भारतीय समाज में फेमस है। ऐसा माना जाता है कि जो शीतला देवी है यानी देवी दुर्गा का एक रूप है, उनका प्रकोप हो जाता है, लेकिन ये वायरस से होता है। तो यहाँ दोनों सेम नहीं है, चिकन पॉक्स की जगह पे वहाँ ऊपर वाला जो ए वाला है ना उसको स्मॉल पॉक्स कर लीजिएगा। अब देखिए, अब बताइए इसमें से कौन सा किससे मैच करेगा, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। तीसरा, दूसरा, पहला, चौथा वही सही है। मनुष्यों में होने वाले जो रोग और कारक विषाणु है उसमें चेचक को अगर आप देखें तो वेरियोला वायरस से मिलाएंगे, मीजल्स को पैरामिक्सो वायरस जो है उससे मिला लीजिए, चिकन पॉक्स वाला जो है वो वेरिसेला जोस्टर नाम का है, ठीक है, वेरिसेला जोस्टर है। और इन्फ्लुएंजा का अगर कारक विषाणु देखा जाए तो वो आर्थोमिक्सो विरिडीज है, ये वायरस का लंबा सा नाम है। ठीक, आगे चलते हैं, जितने खतरनाक वायरस है उतना ही खतरनाक नाम भी है। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट को देखिएगा, यहाँ पे करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो यहाँ आप देख सकते हैं कि विल्सन स्मिथ का नाम दिया है और उन्होंने इन्फ्लुएंजा वायरस की खोज की थी। सबीन जो है उन्होंने पीत ज्वर विषाणु की खोज की थी, यानी येलो फीवर वायरस जो होता है उसकी डिस्कवरी की थी। और एरविन पॉपर जो है उन्होंने पोलियो वायरस को खोजा था। तो आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है, किसके द्वारा किस वायरस को खोजा गया।
और इसका सी हो जाएगा। सी का मतलब ये हुआ कि इसमें पहला और तीसरा हो जाएगा। जो दूसरा वाला है वो गलत है। ये जो सेबिन का दिया हुआ है, वाटर वॉल्टर रिड जो थे उन्होंने पीत ज्वर विषाणु की खोज की थी। यहाँ पर नाम सेबिन का नहीं होगा बल्कि वॉल्टर रिड का होगा। इसके बाद आगे चलते हैं question number thirty nine. Question number thirty nine में ये कहा जा रहा है कि जीव विज्ञान की शाखाओं के संबंध में सही विकल्प का चयन कीजिए। मतलब किस शाखा में या किस ब्रांच में क्या पढ़ा जाता है या किस चीज़ की स्टडी की जाती है। तो बायोनिक्स में जैविकी में होने वाले कार्य, गुण और पद्धति का अध्ययन किया जाता है, मतलब उसका पूरा फंक्शन देखते हैं, प्रॉपर्टीज देखते हैं, जितना भी बायोलॉजिकल चीज़ें होती हैं उसके मेथड का अध्ययन किया, किया जाता है। इसके बाद बायोनॉमिक्स को अगर देखें तो ये एक प्रकार की ब्रांच है जो कि यहाँ अगर देखा जाए तो जीवन के नियमों के ऊपर रिसर्च करती है। और बायोनॉमी जो होती है वो जीवधारियों का उसके वातावरण के साथ, मतलब उनके वातावरण के साथ संबंध दर्शाती है। आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न पूरा आपके सामने है। और इसे अगर आप देखें तो ए वाला हो जाएगा, सिर्फ पहला सही है, देखने में सब अच्छे लग रहे हैं, लेकिन नीचे वाले दोनों गलत हैं। ये दोनों गलत क्यों हैं? क्योंकि बायोनॉमिक्स के अंतर्गत जीवों का उनके वातावरण के साथ रिलेशन जो होता है उसकी स्टडी की जाती है, और बायोनॉमी जो होती है उसमें जीवन के नियमों से संबंधित जो चीज़ें होती हैं उनका अध्ययन किया जाता है। तो ये दोनों रिवर्स है, मतलब एक दूसरे में इनका जो सामग्री है वो घुसा दिया गया है। ए वाला सही है, आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर्टी को आप देख रहे हैं, इसमें प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है उसके विषय में कहा जा रहा है कि वह किस चीज़ की बनी होती है। और प्रश्न के दूसरे हिस्से में कहा गया कि प्लाज्मोड्स मेटा ये कहाँ पर पाए जाते हैं। तो दो पेयर वाइज इसमें जो आंसर है वो भी दिए हुए हैं, बताइए कौन सा होगा। और क्वेश्चन नंबर फोर्टी का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। लाइप, ये लाइपोप्रोटीन है और कोशिका भित्ति है, मतलब सेल वॉल के अंदर, अंदर अगर देखा जाए तो जो प्ला, प्लाज्मोड्स मेटा है वो पाए जाते हैं। और लाइपोप्रोटीन जो है इसके द्वारा प्लाज्मा झिल्ली या जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होती है उसका फॉर्मेशन होता है। तो बी वाला इसका करेक्ट है। इसके बाद 41 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 41 में कहा जा रहा है कि select the correct option related to active cell of living और मेटाबॉलिज्म। सजीव या उपापचय से सक्रिय कोशिकांगों के संबंध में यहाँ पर आपको सही विकल्प का चयन करना है। तो ऑल्टमैन ने माइटोकॉन्ड्रिया को खोजा था, कैमिलो गोल्जी ने गोल्जी काय की खोज की थी, ये तो सिंपल है। और के आर पोर्टर ने अंतःपरद्रवी जालिका की खोज की थी, और जॉर्ज एमिल पेलोडे जो थे उन्होंने राइबोसोम को खोजा था। तो आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। आविष्कारकर्ता और आविष्कारों के नाम दे रखे हैं। और इसे अगर देखा जाए तो इसका बी वाला हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि दूसरा, तीसरा और चौथा इसमें सही है, ठीक है, दूसरा, तीसरा और चौथा सही है, लेकिन जो पहला वाला है वो गलत है। इसमें आप देख सकते हैं कि जो कोलिकर थे उन्होंने माइटोकॉन्ड्रिया को खोजा था और यहाँ पे ऑल्टमैन का नाम दिया है, तो इसीलिए ये गलत हो जाता है, बाकी सभी इसमें सही। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 42 को देखिएगा। इसमें जीवाणु के बारे में कहा जा रहा है कि जीवाणु किस प्रकार के राइबोसोम उसके अंदर पाए जाते हैं। प्रकाश संश्लेषण की अप्रकाशिक जो अभिक्रिया होती है वह क्लोरो, क्लोरोप्लास्ट के किस भाग में संपन्न होती है वो भी आपको बताना है। तो जीवाणु में राइबोसोम किस प्रकार के पाए जाते हैं ये देखना है, और साथ में क्लोरोप्लास्ट के किस हिस्से में ये जो अप्रकाशिक अभिक्रिया है ये संपन्न होती है। देखिए यहाँ पे सेवेंटी एस दिया है और ग्रैना है, एट्टी एस है और ग्रैना है। इसके बाद सेवेंटी एस और एट्टी एस का जो पेयर है वो स्टोमा के साथ मैच किया है।
और इसका जो करेक्ट आंसर है वो सी वाला हो जाएगा। ये सेवेंटी एस और स्टोमा वाला जो पेयर है ये सही है। ठीक, सी वाले को चुनते हैं, आगे चलते हैं। Question number forty three forty three में ये कहा जा रहा है कि रसायन विज्ञान की जो शाखाएं हैं उनसे संबंधित आपको सही विकल्प चुनना है। तो बायोकेमिस्ट्री है, इसके अलावा इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री है, फिजिकल केमिस्ट्री है और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है। तो जैव रसायन से संबंध किसका है? एंजिमोलॉजी का है। इसके बाद अकार्बनिक रसायन से बहुलक रसायन का कनेक्शन है, मतलब पॉलीमर केमिस्ट्री। इसके बाद भौतिक रसायन जो फिजिकल केमिस्ट्री उससे स्पेक्ट्रोस्कोपी जुड़ा हुआ है और ऑर्गेनिक केमिस्ट्री से मटेरियल केमिस्ट्री का कनेक्शन है। आप बताइए इसमें से सही कौन सा है? और इसका बी हो जाएगा, यानी पहला और तीसरा, पहला और तीसरा इसमें सही है, लेकिन जो दूसरा और चौथा दिया है वो गलत है। मतलब इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री का संबंध पदार्थ रसायन रसायन से होता है, यानी मटेरियल केमिस्ट्री से है, और कार्बनिक रसायन यानी जो ऑर्गेनिक केमिस्ट्री है उसका संबंध पॉलीमर केमिस्ट्री से होता है, पॉलीमर्स से इसका कनेक्शन होता है। इसे हमने देखा तो बी वाला इसका परफेक्ट है। इसके बाद आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 44 को देखिए, इसमें इनकरेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो गैसीय अवस्था में द्रव अवस्था के परिवर्तन को, मतलब गैसीय अवस्था अगर है तो उससे द्रव अवस्था में परिवर्तन को संघनन कहा जाता है। और किसी पदार्थ का ठोस अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तन हुए बिना सीधे अगर गैस में कन्वर्जन हो जाए तो उसको ऊर्ध्वपातन यानी सब्लिमेशन कहते हैं। और किसी पदार्थ का गैसीय अवस्था से द्रव अवस्था में परिवर्तन हुए बिना सीधे ठोस अवस्था में परिवर्तित हो जाना निक्षेपण कहलाता है। अब यहाँ पर आप देख रहे हैं कि सीधा सीधा तीन जो स्टेटमेंट है वो दिया हुआ है, गलत आपको चुनना है, प्रश्न पूरा आपके सामने। देखिए इसका डी हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि इसमें गलत कुछ भी नहीं, जितने हैं वो सभी सही हैं। गैसीय अवस्था से अगर द्रव अवस्था में कन्वर्जन हो रहा है तो ये संघनन है, कंडेंसेशन इसको कहा जाता है। मतलब जो गैस के अणु होते हैं उनको सिकोड़ने का प्रयास किया जाता है और जब वो नज़दीक नज़दीक आते हैं तो उनकी संरचना में परिवर्तन होता है, दाब का प्रभाव होता है। इसके बाद किसी पदार्थ को ठोस अवस्था से अगर द्रव अवस्था में कन्वर्ट किए बिना सीधे गैस में कन्वर्ट कर दिया जाए तो ये जो प्रक्रिया है इसको ऊर्ध्वपातन कहते हैं। नौसादर के साथ ऐसा होता है, कपूर के साथ ऐसा होता है। और ये गैसीय अवस्था वाला भी एकदम परफेक्ट है, तो इसमें गलत कुछ भी नहीं। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 45 को आप देखेंगे, इसमें ये कहा जा रहा है कि कौन सा कोलाइड का उदाहरण है और कौन सा विलायक का उदाहरण है। दो एग्जाम्पल आपको इसमें से पेयर वाइज चुनने हैं। तो यहाँ पे इथेनॉल और एरोसॉल है, क्लोरोफार्म और पायस है, एसीटोन और सॉल है, या इसमें से कोई नहीं। तो इसका डी हो जाएगा, इसमें से कोई भी जो है वो सही नहीं। झाग, पायस, सॉल, एरोसॉल, जेल आदि जो है ये कोलाइड के एग्जाम्पल है, और एसीटोन, क्लोरो, क्लोरोफार्म, इसके अलावा एथेनॉल, ये सब विलायकों के एग्जाम्पल हैं। तो यहाँ कोई भी पेयर सही नहीं था, तो डी वाले को चुनते हैं। 46 को देखते हैं, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. वायु में नाइट्रोजन गैस विलेय रूप में विद्यमान होती है तथा ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड और जलवाष्प आदि गैसें विलायक के रूप में होती हैं, ये आप देख रहे हैं। और विलयन में मिश्रित पदार्थों के कणों का आकार एक पिकोमीटर से कम का होता है, उनका साइज जो है वो बहुत छोटा होता है और एक पिकोमीटर से कम का होता है। तो बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 46 को आपने देखा, देखिए इसका सी हो जाएगा, इसमें दोनों गलत है, दोनों के दोनों स्टेटमेंट एकदम रॉन्ग दिए हुए हैं। वायु में नाइट्रोजन गैस यानी 78% इसका पूरा जो शेयर है वो होता है, ये विलायक के रूप में मौजूद होती है। और ऑक्सीजन, कार्बन डाइऑक्साइड, इसके अलावा जो वाटर वेपर होती है, ये सब जो गैसें हैं ये विलेय के रूप में इस्तेमाल की जाती है। विलायक असल में क्या होता है, जो घोलने वाला पदार्थ है, तो घोलने वाला पदार्थ हमेशा ज़्यादा होता है, तभी विलयन तैयार हो सकता है। गैसों का भी विलयन होता है, द्रवों का भी विलयन होता है, तो इसमें जो विलायक होता है उसकी मात्रा हमेशा ज़्यादा होती है, तो इस कॉमन सेंस से हम लोग देख सकते हैं। इसके बाद आप देख लीजिए जो पार्टिकल ऑफ मिक्स सबस्टेंसेज होते हैं, यानी मिश्रित कणों के जो कण होते हैं, मिश्रित पदार्थों के जो कण होते हैं, उनका आकार एक नैनोमीटर से भी छोटा होता है, एक नैनोमीटर से कम होता है। तो यहाँ जो कोटि दी है वो गलत दी है, इसीलिए दोनों गलत। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 47, सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो कोलाइडी विलयन के प्रकार अगर देखे जाएं तो परिक्षिप्त, परिक्षिप्त अवस्था और परिक्षेपण माध्यम, ये दोनों इसमें आते हैं, मतलब डिस्पर्स्ड फेज है और डिस्पर्जन मीडियम है। इसके बाद पायस को अगर आप देख रहे हैं यानी इमल्सन को, तो इसमें सॉलिड स्टेट और लिक्विड स्टेट है। एरोसॉल को अगर आप देखें तो लिक्विड स्टेट और गैसियस स्टेट ऐसे करके दिया है, और जेल को अगर देखिए तो लिक्विड स्टेट, सॉलिड स्टेट। अब आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। 47, और इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि दूसरा और तीसरा इसमें सही। ठीक, कोलाइडी विलयन के अगर प्रकार देखे जाएं तो उसमें परिक्षिप्त अवस्था और परिक्षेपण माध्यम, और पायस का द्रव अवस्था और द्रव अवस्था वाला जो इसमें कनेक्शन है वो सही है। मतलब इमल्सन को आप कैसे उसमें मैच करेंगे या व्यवस्थित करेंगे, तो fluid state to fluid state. इसके बाद आगे चलते हैं question number 48, select the incorrect option. यहाँ पे कोलाइडल सॉल्यूशन दिया हुआ है और इसके जो एग्जाम्पल है वो दिए हुए हैं। तो ठोस झाग है, ठोस सॉल है, सॉल है और ठोस एरोसॉल है। रंगीन कांच, प्यूमिस पत्थर, कोशिका तरल और धुआं, मतलब इनके सामने दिया हुआ है। ठोस झाग, रंगीन कांच, ठोस सॉल, प्यूमिस पत्थर या प्यूमिक स्टोन जिसको कहा जाता है, और सॉल जो है वो कोशिका तरल है, ठोस एरोसॉल जो है वो स्मोक है। आप बताइए इसमें से रॉन्ग कौन सा है। और क्वेश्चन नंबर 48 का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा, यानी पहला और दूसरा ऊपर वाला दोनों गलत है। अब इसमें सही क्या है, तो ठोस झाग जो होता है वो प्यूमिक, प्यूमिक स्टोन होता है, जो कि चमड़ी की जो डेड सेल्स होती हैं उनको छुड़ाने के लिए सौंदर्य प्रसाधन के तौर पे इस्तेमाल किया जाता है। और इसकी विशेषता ये होती है कि ये पानी पर तैर सकता है। ठीक, और ठोस सॉल जो होता है वो रंगीन कांच होता है। अगर कोई आपका प्यूमिक स्टोन जो है वो पानी पर नहीं तैर रहा है तो इसका मतलब है कि वो नकली है। आगे बढ़ते हैं, इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 49, 49 में ये कहा गया है कि सही विकल्प का चयन कीजिए। अब यहाँ बड़े बड़े तीन स्टेटमेंट हैं। पहले वाले में ये बोला गया कि जब प्रकाश किसी कोलाइडी विलयन अथवा छोटे कणों वाले निलंबन से होकर गुजरता है तो मिश्रण में उपस्थित कणों के द्वारा प्रकाश का परावर्तन हो जाता है, यानी उसे रिफ्लेक्ट कर दिया जाता है और प्रकाश पुंज दिखाई देने लगते हैं। ठीक है, और इसे विल्स टिंडल प्रकीर्णन भी कहा जाता है, या शॉर्टकट में कहें तो टिंडल इफेक्ट कहा जाता है। और उसके बाद जो सेकेंड स्टेटमेंट है उसमें कहा गया कि प्रकाश की प्रकीर्णन की मात्रा प्रकाश की आवृत्ति तथा मिश्रण के कणों के घनत्व और आकार पर डिपेंड करती है। लाल प्रकाश की जो फ्रीक्वेंसी होती है यहाँ आप देख रहे हैं, वह अधिक होने के कारण लाल प्रकाश सबसे अधिक प्रकीर्णन का शिकार होता है, मतलब उसका जो स्कैटरिंग वाला काम है वो सबसे अधिक होता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। प्रश्न आप देख रहे हैं और सभी सही नहीं हो सकता, ये तो पक्की बात है। अब इसमें से आपको देखना है, डी वाले ऑप्शन में कहा गया है कि इसमें से कोई नहीं, अर्थात कोई भी सही नहीं। फिलहाल इसका बी सही हो जाएगा। बी का मतलब यह है, चूंकि यहाँ हमें सही देखना था, ठीक है, तो इसका जो बी वाला ऑप्शन है यानी सिर्फ दूसरा इसका परफेक्ट। जब प्रकाश किसी कोलाइडी विलयन या छोटे कणों वाले निलंबन से होकर गुजरता है तो मिश्रण में उपस्थित कणों द्वारा प्रकाश का प्रकीर्णन हो जाता है और प्रकाश पुंज दिखाई देने लगता है, और इसको विल्स टिंडल प्रकीर्णन कहा जाता है। और यहाँ दे रखा है कि परावर्तन हो जाता है। प्रकाश के साथ बहुत सारे इवेंट्स होते हैं, मतलब उसमें परावर्तन है, अपवर्तन है, प्रकीर्णन है, ये सब घटनाएं हैं, ध्रुवण होता है। तो यहाँ परावर्तन शब्द नहीं बल्कि प्रकीर्णन शब्द जो है, स्कैटरिंग वाला जो वर्ड है वो यूज होना चाहिए था। तो पहला वाला गलत है। और तीसरे वाले में क्या समस्या है, तो प्रकाश के प्रकीर्णन की मात्रा जो है उसे अगर देखा जाए तो नीले प्रकाश की आवृत्ति सबसे ज़्यादा होती है और नीले प्रकाश का प्रकीर्णन भी इसीलिए ज़्यादा होता है, इसीलिए आसमान का रंग नीला दिखाई देता है। ये रमन इफेक्ट के थ्रू हम लोग देखते हैं। आगे चलते हैं, प्रश्न संख्या 50 को देखिएगा, इसमें जो इनकरेक्ट ऑप्शन है वो आपको चूज करना है। तो सोडियम थायोसल्फेट, इसका जो केमिकल फार्मूला है वो दिया हुआ है, थोड़ी केमिस्ट्री देख लेते हैं। तो N A two S two O, मतलब इसमें सोडियम है, इसके अलावा सल्फर है और जो ऑक्सीजन है उसका अमाउंट है। इसके बाद सॉल्ट पीटर, इसका जो फार्मूला है वो के एन ओ थ्री है, और लिथार्ज जो है ये पी बी ओ है, लेड का ऑक्साइड है, ऐसा दिया हुआ है। तो आप ये बताइए इसमें से गलत कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 50 का जो करेक्ट आंसर है वो ए वाला हो जाएगा, मतलब सोडियम थायोसल्फेट का जो इसमें फार्मूला दिया है वो अगर देखा जाए तो इसका जो आणविक मान है वो गलत दिया है। मतलब कहने का तात्पर्य ये कि N A two S two O three होता है, यहाँ ओ के साथ तीन नहीं लगाया है और इसीलिए ये गलत है। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 51 को देखते हैं। सही विकल्प का चयन करना है। सिरका, जंग, कास्ट स्पिरिट और धावन सोडा, मतलब विनेगर है, रस्ट है, वुड स्पिरिट है और वॉशिंग सोडा है। Acetic acid, ferric oxide, lead oxide और सोडियम कार्बोनेट, इसमें मैच पहले से किया हुआ है। आपको ये बताना है कि इसमें से सही कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 51, इसका सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि पहला, दूसरा और चौथा सही है, पहला सही है, दूसरा और चौथा, लेकिन ये जो वुड स्पिरिट का लेड ऑक्साइड दिया है ये गलत है। वुड स्पिरिट या जो कास्ट स्पिरिट है ये जो मिथाइल अल्कोहल या मेथिल अल्कोहल होता है उसको कहा जाता है, और ये जहरीली जहरीली शराब होती है जो कि शरीर के लिए ज़्यादा नुकसानदेह होती है। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 52 को आप देख रहे हैं, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. संतरा, उसके अंदर साइट्रिक एसिड पाया जाता है, केले के अंदर एस्कॉर्बिक एसिड पाया जाता है और पपीते के अंदर टार्टरिक एसिड पाया जाता है। वैसे तो अगर देखा जाए तो जो फल और सब्जियां होती हैं उसमें कमोबेश थोड़ा थोड़ा सभी अम्लों की मात्रा होती है, मतलब ऐसा नहीं कि सब पाए जाते हैं, लेकिन अधिकतर पाए जाते हैं। उसमें से ज़्यादा जो प्रचुर मात्रा में पाया जाता है उसी को हम लोग प्रश्नों में देखते हैं। ठीक, तो इसमें आपको जो रॉन्ग इन्फॉर्मेशन है वो चूज करनी है, बताइए। और इसका डी हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि इसमें से कोई नहीं, इसमें से कोई भी जो है वो गलत नहीं है। संतरे में साइट्रिक एसिड मतलब खट्टापन होता है तो उसकी वजह से साइट्रिक एसिड पाया जाता है, और इसका अगर देखा जाए तो केले में टार्टरिक एसिड पाया जाता है। यहाँ अगर आप देखें, माफ़ कीजिएगा, संतरे में जो एस्कॉर्बिक एसिड है वो पाया जाता है और इसलिए आप देख रहे हैं तो यहाँ पर केला का जो है टार्टरिक एसिड हो जाएगा, पपीते का एस्कॉर्बिक एसिड हो जाएगा और इस प्रकार से इसकी जो मैचिंग करेंगे इसका करेक्ट आंसर हो जाएगा डी वाला। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 53 को देखिएगा, गलत विकल्प का आपको चयन करना है। सल्फ्यूरिक एसिड है, फास्फोरिक एसिड है, फार्मिक है और ऑक्जेलिक है। तो सल्फ्यूरिक अम्ल का H two S O four हो गया, फास्फोरिक एसिड का H three P O two दिखा हुआ है। उसके बाद आप देखिए फॉर्मिक अम्ल जो होता है उसको देखा जाए तो H C double O H है और ऑक्जेलिक एसिड को अगर आप देखें तो C two H eight O four इस प्रकार से दिखाई दे रहा है। गलत इसमें से कौन सा है ये आपको देखना है। और क्वेश्चन नंबर 53 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से अगर देखा जाए तो बी वाला हो जाएगा। गलत चुनना था तो दूसरा और चौथा इसमें गलत है। फास्फोरिक एसिड का जो फार्मूला होता है वो H three P O four होता है और ऑक्जेलिक का अगर देखा जाए तो वो C two H two H two O four होता है। ऑक्जेलिक का जो फार्मूला होता है वो C two H two O four के तौर पर देखा जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 54 को देखिएगा। सही विकल्प का आपको चयन करना है तो ऑक्सी अम्ल जो होते हैं वो हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होते हैं, हाइड्रा अम्ल जो होते हैं वो नाइट्रिक अम्ल होते हैं, मोनोप्रोटिक अम्ल जो होते हैं ये हाइड्रोब्रोमिक अम्ल होते हैं और पॉलीप्रोटिक अम्ल जो होते हैं वो ऑर्सेनिक अम्ल होते हैं। अब आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। कोई एक सही है और वो डी वाला है। डी का मतलब ये है कि यहाँ पे पॉलीप्रोटिक अम्ल जो आर्सेनिक अम्ल दिया है ये सही है। ऑक्सी अम्ल जो है ये नाइट्रिक अम्ल होता है यानी एच एन ओ थ्री जिसे कहते हैं। हाइड्रा अम्ल जो है ये हाइड्रोब्रोमिक ब्रोमिक अम्ल होता है, मतलब ये हाइड्रोजन और ब्रोमीन के कॉम्बिनेशन से बनता है, H B R. Monoprotic acid जो है ये हाइड्रोक्लोरिक अम्ल होता है यानी यहाँ एच सी एल को आप देखते हैं। और पॉलीप्रोटिक एसिड यहाँ सही दिया है आर्सेनिक एसिड, और आर्सेनिक एसिड का जो फार्मूला होता है वो एच थ्री ए एस, यहाँ पे आर्सेनिक का अमाउंट होता है तो एच थ्री ए एस और ओ फोर ये वाला फार्मूला इसका होता है। ठीक, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 55 को देखिए, निम्नलिखित में से कौन सा एक अम्ल जो है वो प्रबल अम्ल है और कौन सा एक अम्ल जो है वो दुर्बल अम्ल है। ये दो पेयर दिए हुए हैं, इसमें हाइड्रोजन सल्फाइड है, हाइड्रोक्लोरिक एसिड है, एसिटिक एसिड और सल्फ्यूरिक एसिड है, नाइट्रिक एसिड और एसिटिक एसिड है। कौन सा पेयर इसमें से होगा? 55 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा, नाइट्रिक एसिड और एसिटिक एसिड। प्रबल अम्ल कौन सा है? नाइट्रिक एसिड है यानी एच एन ओ थ्री है, और एसिटिक एसिड ये जो सिरके में पाया जाता है ये यहाँ पर दुर्बल अम्ल की हैसियत से देखा जाता है। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 56, यहाँ पर सल्फ्यूरिक अम्ल के कुछ इस्तेमाल दिए हुए हैं, उसमें से सही कौन सा है ये आपको देखना है। तो सल्फ्यूरिक एसिड में एसिटिक एसिड की 3 से 6% मात्रा पाई जाती है। सल्फ्यूरिक एसिड जो होता है उसमें एसिटिक एसिड की थ्री टू सिक्स परसेंट जो अमाउंट है वो पाया जाता है। चमकदार नमक बनाने में और धातुओं को साफ करने में सल्फ्यूरिक अम्ल का इस्तेमाल किया जाता है और पेट्रोलियम का जो शोधन का काम होता है तथा कार की बैटरियों का निर्माण होता है उसमें सल्फ्यूरिक अम्ल का इस्तेमाल किया जाता है। ये इसके उपयोग दिए हुए हैं, आपको ये बताना है कि इसमें से करेक्ट कौन सा है। क्वेश्चन नंबर 56 इसका सी हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि सिर्फ तीसरा इसमें सही है, बाकी जो है वो गलत है। सिरके में एसिटिक अम्ल की तीन से छः प्रतिशत मात्रा होती है। अब यहाँ पर दे रखा है कि सल्फ्यूरिक अम्ल में एसिटिक अम्ल की मात्रा होती है, तो दोनों एसिड है, दोनों की एक दूसरे में मात्रा कैसे हो सकती है, दोनों एक दूसरे से आज़ाद है। तो यहाँ सिरके की अगर बात करें तो उसमें एसिटिक एसिड जो है वो तीन से छः प्रतिशत पाया जाता है। चमकदार नमक बनाने की अगर बात करें तो उसके लिए साइट्रिक एसिड का इस्तेमाल होता है, धातुओं को साफ करने के लिए भी इस्तेमाल होता है। जो तीसरा वाला है वो सही है, तो तीसरे वाले को हमने चुन लिया है। इसके बाद 57 को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर 57 में कहा जा रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग हाइड्रोक्लोरिक एसिड का नहीं है और निम्नलिखित में से कौन सा उपयोग ऑक्जेलिक एसिड का नहीं है। दोनों के जो उपयोग ना हो वो आपको देखने हैं। तो एक्वारोज, एक्वारेजिया के निर्माण में और बेकिंग पाउडर के निर्माण में, औषधियों के निर्माण में और ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में, फोटोग्राफी और रंजकों के निर्माण में, प्लास्टिक के निर्माण में और कपड़ों की रंगाई में, जहां पर इस्तेमाल नहीं होता है वो आपको देखना है। और क्वेश्चन नंबर 57 का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। सी का मतलब ये हुआ कि फोटोग्राफी और रंजकों के निर्माण में, मतलब हाइड्रोक्लोरिक एसिड का इस्तेमाल फोटोग्राफी में नहीं होता है और ऑक्जेलिक एसिड का इस्तेमाल जो है वो रंजकों के निर्माण में यानी डाई मेकिंग में नहीं होता है। यहाँ अगर देखा जाए तो एक्वा एक्वारेजिया वाला जो पूरा फॉर्मेशन है उसमें रंजकों के निर्माण में, औषधि और प्लास्टिक के निर्माण में, इन सब में एच सी एल यूज होता है। और बेकिंग पाउडर बनाने के लिए, फोटोग्राफी में, कपड़ों की रंगाई के लिए, ब्लीचिंग पाउडर के निर्माण में, इन सब में ऑक्जेलिक एसिड जो है वो इस्तेमाल होता है। एक्वारेजिया काफ़ी तगड़ा अम्लराज इसको कहा जाता है, तो इसका कॉम्बिनेशन बहुत ही स्ट्रांग होता है। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 58 और इसमें आपको ये देखना है कि विषम कौन सा है। तो मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड के उपयोग के संदर्भ में यहाँ पर आपको जो ऑड है वो चुनना है। तो अपशिष्ट जल के उपचार में, कपड़ा निर्माण उद्योग में, मतलब मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं, तो तीन जो है वो उसके यूजेज होंगे और एक जो है वो उसका इस्तेमाल नहीं होगा, तो वही वाला आपको सेलेक्ट करना है। अपशिष्ट जल के उपचार में यहाँ आप देख सकते हैं कपड़ा निर्माण उद्योग में अग्निरोधक के रूप में और प्रति अम्ल यानी जो एंटासिड होता है उसके तौर पर। बताइए इसमें से कौन सा होगा? तो इसका बी वाला हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि जो टेक्सटाइल मैन्युफैक्चरिंग इंडस्ट्री होती है वहां पर नहीं। अपशिष्ट जल के उपचार में अग्निरोधक के तौर पे, प्रति अम्ल के तौर पे इसका इस्तेमाल होता है, लेकिन सोडियम हाइड्रोक्साइड को अगर आप देखें तो वह कपड़ा निर्माण उद्योग में इस्तेमाल होता है। ठीक है, ये वाला जो इस्तेमाल है ये मैग्नीशियम हाइड्रोक्साइड का नहीं है, तो इसीलिए इसका जो बी वाला है वो सही होगा। 59 को देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके निर्माण में मैग्नीशियम ऑक्साइड का इस्तेमाल नहीं किया जाता है? तो यहाँ पे डिसइनफेक्टेंट है, इसके अलावा सीमेंट इंडस्ट्री है, उच्च श्रेणी का जो स्टील बनता है हाई ग्रेड स्टील उसके बारे में दिया हुआ है, और कॉस्टिक सोडा है। इसमें से कौन सा ऐसा है जिसमें कि मैग्नीशियम का ऑक्साइड इस्तेमाल नहीं होता है? जहां पर इस्तेमाल ना हो वो चुनना है। और इसे अगर देखा जाए तो इसका डी हो जाएगा। 59 का करेक्ट आंसर कौन सा होगा? डी वाला। इसमें से कोई भी ऐसा नहीं है जिसमें कि मैग्नीशियम ऑक्साइड का इस्तेमाल उसके निर्माण में नहीं किया जाता है। ठीक है, कीटाणुनाशक के तौर पे सीमेंट उद्योग में, कागज वाली जो इंडस्ट्री होती है मतलब पेपर इंडस्ट्री, उसमें होता है। इसके अलावा हाई ग्रेड या हाई क्वालिटी का जो स्टील होता है उसके फॉर्मेशन में होता है। कास्टिक सोडा के निर्माण में भी यहाँ अगर देखा जाए तो इन सब में कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो है, यहाँ पे कैल्शियम के जो ऑक्साइड होते हैं उनका इस्तेमाल किया जाता है। यहाँ थोड़ा सा प्रश्न में दिक्कत है, यहाँ मैं माफ़ी चाहूँगी। देखिए यहाँ मैग्नीशियम का ऑक्साइड इस्तेमाल नहीं किया जाता है, तो यहाँ मैग्नीशियम के ऑक्साइड की जगह पे आप कैल्शियम का ऑक्साइड थोड़ा सा जोड़ लीजिएगा, नहीं तो ये प्रश्न का ढांचा गड़बड़ हो जाएगा। ठीक है, इस प्रश्न में थोड़ा सा सुधार कर लीजिएगा, मैग्नीशियम का ऑक्साइड नहीं बल्कि यहाँ पे कैल्शियम का ऑक्साइड होना चाहिए था। और तब अगर देखेंगे तो इसके जितने भी उपयोग हैं वो इसके संदर्भ में सार्थक होते हैं। ठीक है, कैल्शियम का जो ऑक्साइड होता है उसमें कीटाणुनाशक के तौर पर सीमेंट उद्योग में, जो कागज़ उद्योग होता है वहाँ पे, कास्टिक सोडा में, और इसके अलावा जो उच्च श्रेणी का हाई ग्रेड स्टील होता है उसमें इसका इस्तेमाल होता है। तो यहाँ पर जब डी वाले ऑप्शन को हम चुनेंगे तो ये प्रश्न परफेक्ट हो जाएगा। यहाँ मैग्नीशियम की जगह कैल्शियम रहेगा। ठीक, इतना इसमें करेक्शन कर लीजिएगा और उसके बाद आगे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी को देखिएगा, इसमें ये कहा जा रहा है कि सही विकल्प का चयन कीजिए। तो सोडियम हाइड्रोक्साइड ये मृदा, भूजल और पेयजल के उपचार में इस्तेमाल होता है। कैल्शियम हाइड्रोक्साइड जो होता है ये विद्युत केबल में ताप तापरोधक के तौर पर इस्तेमाल होता है। पोटेशियम हाइड्रोक्साइड ये प्लाज्मा टीवी का जो डिस्प्ले होता है उसके सुरक्षात्मक लेपन में इस्तेमाल होता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। और क्वेश्चन नंबर सिक्सटी का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, इसमें कुछ भी सही नहीं, जितने दिए हैं वो सब गलत। मैग्नीशियम ऑक्साइड के अगर कुछ इस्तेमाल देखे जाएँ तो उसमें मृदा, भूजल और पेयजल के उपचार में इसका इस्तेमाल होता है। विद्युत केबल में जो तापरोधक होता है मतलब हीट रेजिस्टेंट के तौर पे इसका यूज़ किया जाता है। और प्लाज्मा टीवी का जो डिस्प्ले होता है उसमें प्रोटेक्टिव लेयर बनाने में या उसके लेपन में इसका इस्तेमाल होता है। तो ये सारे इस्तेमाल किसके हैं? ये मैग्नीशियम ऑक्साइड के उपयोग है। यहाँ पर अलग अलग दे रखा है तो इसलिए सब गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन को देखिए, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. जब भी कोई अम्लीय पदार्थ प्रोटॉन का त्याग करता है तो वह एक क्षारक का निर्माण करता है। मतलब कोई भी जो एसिडिक सबस्टेंसेस होते हैं वो अगर प्रोटॉन को गेट ऑफ कर देते हैं, गिव ऑफ कर देते हैं, तो वो एक बेस बनाते हैं। और इसमें जो बनने वाला क्षारक है उसे लुईस क्षारक कहा जाता है। जब भी कोई क्षारीय पदार्थ प्रोटॉन को ग्रहण करता है तो वो एक अम्ल बनाता है और इसे लुईस एसिड कहा जाता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से इनकरेक्ट कौन सा है। यहाँ पे लुईस एसिड और लुईस बेस का नाम दिया है। क्वेश्चन नंबर सिक्सटी वन का जो करेक्ट आंसर है वो सी हो जाएगा। इसमें चूंकि हमें गलत चाहिए था तो दोनों गलत हैं ऐसा इसमें कहा जा रहा है। जब भी कोई अम्लीय पदार्थ प्रोटॉन का त्याग करता है तो वह एक क्षारक का निर्माण करता है और उसे संलग्न क्षारक कहा जाता है। और जब भी कोई क्षारीय पदार्थ प्रोटॉन को एक्सेप्ट करता है यानी ग्रहण करता है तो एक अम्ल बनता है और उसे संलग्न अम्ल कहा जाता है। मतलब यहाँ पे कॉन्जुगेट जो एल्कलाई है और कॉन्जुगेट एसिड है उसकी बात हो रही है और यहाँ दे रखा है लुईस, तो इसीलिए गलत है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर सिक्सटी टू को देखिए। सिक्सटी टू में आपको जो करेक्ट है वो चूज करना है। वे पदार्थ जो जल में घुलकर हाइड्रोजन आयन की सांद्रता में वृद्धि करते हैं उन्हें ऑरेनियस अम्ल कहा जाता है। वे पदार्थ जो कि जल में घुलकर हाइड्रोक्सिल आयन की सांद्रता बढ़ाते हैं वो ऑरेनियस क्षारक कहलाते हैं। एक्वारेजिया एक लाल नारंगी द्रव है जिसमें कि धुआं निकलता है, उसका क्लाउड जनरेट होता है और क्लाउड इतना ज़्यादा पावरफुल होता है कि वो भी हड्डियों तक को नुकसान पहुंचा सकता है, कुछ भी पिघला सकता है। तो इस प्रकार की कंडीशन है। अब इसमें से आपको जो सही है वो चुनना है।
और इसका जो करेक्ट आंसर है वो पहला और दूसरा है। ठीक, इसमें सही विकल्प चुनना था। तो ऊपर वाले दोनों सही है, इसमें कोई समस्या नहीं है। ऑरेनियस अम्ल और ऑरेनियस क्षार के बारे में इसमें दे रखा है, लेकिन एक्वारेजिया के बारे में ये तो सही है कि उसमें से क्लाउड हमेशा जनरेट होता रहता है, वो हमेशा जैसे लगता है कि खोल रहा है, उसकी पावर जो स्ट्रांगनेस है वो इतनी ज़्यादा होती है, लेकिन वो पीला नारंगी होता है, लाल का उसमें जो अंश है या रेड कलर जो है वो नहीं दिखाई देता है। ठीक, तो इसमें हमने देखा कि जो ऊपर वाले दोनों हैं वो सही है, इसीलिए हम ए का चुनाव करते हैं। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 63 को देखेंगे, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. यहाँ पर तीन स्टेटमेंट है। पहले वाले में कहा गया कि अम्लीय लवण का जलीय विलयन नीले लिटमस को लाल कर देता है, लिटमस टेस्ट जो होता है ये काफ़ी प्रामाणिक होता है। इसके बाद क्षारीय लवण का जलीय विलयन जो होता है ये लाल लिटमस को नीला कर देता है। उदासीन लवण का जलीय विलयन लिटमस पर कोई असर नहीं डालता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से इनकरेक्ट इन्फॉर्मेशन कौन सी है। और क्वेश्चन नंबर 63 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा, इसमें गलत कुछ भी नहीं है, सभी सही है। यहाँ आप याद रखिएगा कि नीले लिटमस को कौन लाल करता है, कौन लाल को नीला कर देता है। अब ऐसा नहीं है कि वो लाल और नीला कन्वर्ट ही होते रहते हैं, दो तरह के दो रंग के लिटमस पेपर होते ही हैं, मतलब वो उपलब्ध कराए जाते हैं, एक लाल होता है एक नीला होता है, उस पर डाल के टेस्ट करना होता है। ठीक, तो इसमें डी वाला हो जाएगा, सभी सही। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 64 को देखते हैं, which of the following salt is an alkali salt, मतलब इसमें से कौन सा एक जो लवण है वो क्षारीय लवण है और कौन सा एक अम्लीय लवण है, दोनों का पेयर आपको चुनना है। तो सोडियम क्लोराइड और मैग्नीशियम क्लोराइड हाइड्रोक्साइड है, पोटेशियम नाइट्रा-, नाइट्रेट है और जिंक क्लोराइड हाइड्रोक्साइड है। इसके बाद पोटेशियम सल्फेट और सोडियम सल्फेट है, या इसमें से कोई नहीं वाला जो पेयर है वो भी दे रखा है। देखिए 64 जो है इसका करेक्ट आंसर डी हो जाएगा, इसमें से कोई भी जो है वो सही नहीं, इसमें से कोई नहीं और इसमें से कोई नहीं, मतलब दोनों का गलत दिया है। सही क्या है? तो उदासीन लवण जो होते हैं, मतलब न्यूट्रल साल्ट जो होते हैं, उसमें सोडियम क्लोराइड आता है, पोटेशियम नाइट्रेट है, पोटेशियम सल्फेट है, सोडियम सल्फेट है, ये सब आते हैं। और जो एल्कलाई साल्ट होते हैं उन्हें अगर आप देखें तो उसमें मैग्नीशियम क्लोराइड हाइड्रोक्साइड और जिंक क्लोराइड हाइड्रोक्साइड जो है ये सब आते हैं। तो इसमें जितने भी हैं वो सभी गलत हैं। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 65, इसमें ये कहा जा रहा है कि किस पदार्थ का पीएच मान अम्लीय है और निम्नलिखित में से किस पदार्थ का पीएच मान क्षारीय है। पीएच स्केल जो होती है उस पर अम्ल, क्षार और लवण की पहचान होती है। तो सात से कम अगर पीएच मान है तो वो अम्लीय प्रवृत्ति होगी, सात से अधिक है तो वहाँ पर देखा जाए कि क्षारीय प्रवृत्ति दिखाई देगी, और सात के इक्वल है तो वो न्यूट्रल नेचर को दर्शाएगा, ऐसा होता है। अब यहाँ पर दिया हुआ है पदार्थों के पेयर के तौर पे तनु, तनु सोडियम हाइड्रोक्साइड, इस प्रकार से। तनु का मतलब क्या होता है? डाइल्यूट, उसके अंदर पानी का अंश उसे डाइल्यूट किया गया है, वो कॉन्सेंट्रेट नहीं है। तो जो डाइल्यूट सोडियम हाइड्रोक्साइड है वो, और बैटरी, बैटरी में प्रयुक्त होने वाला अम्ल, इसके बाद जनरल जो रेन होती है, रेन वाटर होता है वो, और साबुन युक्त पानी, सोडा युक्त पेय पदार्थ और नींबू का रस, सांद्र सोडियम हाइड्रोक्साइड यानी कॉन्सेंट्रेट सोडियम हाइड्रोक्साइड और प्रति अम्ल यानी एंटाएसिड। आप ये बताइए कि पीएच मान किसका अम्लीय होता है और किसका क्षारीय होता है।
तो क्वेश्चन नंबर 65 का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। नॉर्मल रेन और सोपी वाटर, ये वाला जो पेयर है ये सही। मतलब अम्लीय यहाँ पर अगर देखा जाए तो रेन वाटर वाला जो नॉर्मल रेन का वाटर होता है उसके अंदर कुछ अम्लीयता होती है और सोपी वाटर जो होता है इसका पीएच मान यहाँ पे क्षारीय होता है, यानी एल्कलाई होता है। यहाँ तक हमने देखा तो इसका बी वाला करेक्ट है। क्वेश्चन नंबर 66 की ओर चलें तो इसमें आपको करेक्ट ऑप्शन चूज करना है। एक तरफ सबस्टेंस दिए हुए हैं और दूसरी तरफ उसकी पीएच वैल्यू दी है जो कि बहुत ज़्यादा पूछी जाती है। तो ammonia, baking soda, pure water और इसके अलावा जठर रस। जठर रस का मतलब क्या, गैस्ट्रिक जूस की बात हो रही। और इनका पीएच मान दिया हुआ है 11.8, 9.6, 7 और 1.2 से लेकर 2। बताइए इसमें से सही कौन सा है। और इसका अगर देखा जाए तो करेक्ट आंसर तीसरा और चौथा हो जाएगा। तीसरा और चौथा इसमें सही है, ठीक, और इसीलिए हम सी का चयन करते हैं। लेकिन जो ऊपर वाले दोनों हैं वो गलत दिए हैं। गलत क्यों है? क्योंकि अगर यहाँ पर आप देखें अमोनिया का 11.6 होता है, एग्जैक्टली 11.6 होता है। और जो इसमें आप देख रहे हैं बेकिंग सोडा, बेकिंग सोडा का इसमें सोडा युक्त पेय भी जुड़ जाते हैं, उनको अगर आप देखें तो 9.2 होता है। इस प्रकार से है। तो ऊपर वाले दोनों गलत हैं, सिर्फ नीचे वाला जो तीसरा चौथा है वो सही है और इसीलिए हमने इसमें जो सी वाला विकल्प है उसको चुना है। ये दोनों गलत। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 67 को देखिए, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. सबसे हल्का तत्व हीलियम होता है, सबसे भारी तत्व जो है वो लिथियम होता है, सबसे हल्का धात्विक तत्व जो है वो ऑस्मियम होता है और सबसे जो द्रव में अधातु तत्व आता है वो ब्रोमीन होता है। द्रव अधातु तत्व इसको कहा जाता है, ये ब्रोमीन है। आप ये बताइए कि इसमें से करेक्ट कौन सा है। चार दिए हैं, उसमें से कोई एक ही सही हो सकता है और वो डी वाला है। यहाँ अगर आप देखें तो डी वाला इसका सबसे परफेक्ट है, बाकी जितने हैं वो गलत हैं। सबसे हल्का तत्व हाइड्रोजन होता है, आप देखते हैं कि उसका परमाणु भार सबसे कम होता है, तो परमाणु भार के आधार पर आप आराम से गेस कर सकते थे। हीलियम दूसरे नंबर पे आता है और सबसे भारी तत्व जो है वो ऑस्मियम होता है और सबसे हल्का जो मेटल एलिमेंट होता है वो लिथियम। ठीक, इस प्रकार से इसका कनेक्शन है, तो सिर्फ इसमें डी वाला परफेक्ट है। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 68 को देखते हैं। Match list one to list two. Acid दिया है और वेजिटेबल्स दी हुई है, मतलब कौन सी सब्जी में कौन सा एसिड पाया जाता है। साइट्रिक एसिड है, मैलिक एसिड है, ऑक्जेलिक एसिड है और एस्कॉर्बिक एसिड है। देखिए इससे पहले भी ये बताया गया है कि जो फ्रूट्स और वेजिटेबल्स होती हैं उसमें एसिड्स का कॉम्बिनेशन पाया जाता है। ऐसा नहीं है कि कोई एक ही अम्ल विशेष रूप से एक सब्जी में पाया जाए, ज़्यादा मात्रा में पाया जा सकता है। इसीलिए पूछा जाता है कि प्रचुर मात्रा में कौन सा अम्ल पाया जाता है। थोड़ी थोड़ी मात्रा में कई सारे एसिड मौजूद होते हैं। तो ऐसे अगर आप पूरा वैरायटी देखने लगेंगे कि टमाटर के अंदर कौन कौन से अम्ल पाए जाते हैं तो कई सारे नाम आपको मिलेंगे। तो ऐसे में जो मैक्सिमम अमाउंट में पाया जाता है वो देखना चाहिए। अब इसमें देखिएगा तो citric acid, malic acid, oxalic acid और एस्कॉर्बिक है। गाजर, चुकंदर, ब्रोकली और आलू है। ब्रोकली मतलब हरी गोभी, ये आप देख रहे हैं। अब इसमें से बताइए कौन सी मैचिंग सही होगी, यहाँ मैच करना है, पूरा प्रश्न आप देख पा रहे हैं। इसका ए वाला ही सही है, ज़्यादा नीचे जाने की आवश्यकता नहीं है। चौथा, पहला, दूसरा, तीसरा, मतलब अम्ल और सब्जियों को अगर आप मिलाएंगे तो साइट्रिक एसिड जो है ये आलू में, मैलिक एसिड जो है वो गाजर में, ऑक्जेलिक एसिड चुकंदर में और एस्कॉर्बिक एसिड जो है वो ब्रोकली में।
आलू में साइट्रिक एसिड पाया जाता है, हालांकि कम अमाउंट में पाया जाता है लेकिन होता है। ठीक, आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। फल और उसके खाने योग्य भाग का यहाँ पे जो सही विकल्प है वो चुनना है। मैच पहले से ही है, उसमें से सही कौन सा है ये आपको तलाशना है। तो चेरी जो है ये मांसल पुष्पासन इसका खाया जाता है। पपीते का मध्य फल भित्ति हम लोग खाते हैं। लीची का मांसल एरिल जो होता है उसको खाते हैं। तो इसमें आप बताइए कि कौन सा पेयर सही है। देखिए क्वेश्चन नंबर 69 का बी हो जाएगा, मतलब बी का अर्थ ही हुआ कि दूसरा और तीसरा इसमें सही है, लेकिन जो चेरी का दिया हुआ है वो गलत है। चेरी का जो बाह्य और मध्य फल भित्ति होती है उसको खाया जाता है। ठीक, आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 70 और सत्तरवें प्रश्न में यहाँ तीन अलग अलग विकल्प दिए हैं। कार्बोहाइड्रेट से प्रचुर जो सब्जियां हैं यानी वेजिटेबल्स हैं उसमें शकरकंद और आलू आते हैं। लोहे से प्रचुर सब्जियां जो होती हैं मतलब उनके अंदर आयरन की आयरन रिच वेजिटेबल्स के तौर पे उन्हें देखा जाता है, तो वो धनिया धनिया की पत्ती होती है या जो पत्तेदार सब्जियां होती हैं उन्हें आप जोड़ सकते हैं, और पालक आता है। प्रोटीन से प्रचुर सब्जियां जो है वो हरी मटर और सेम होती हैं। अब आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है। कार्बोहाइड्रेट रिच है, इसके अलावा आयरन रिच है और प्रोटीन रिच है। वेराइटी दी हुई है, एग्जाम्पल दिया है। और क्वेश्चन नंबर सेवेंटी का जो करेक्ट आंसर है वो पहला और तीसरा हो जाएगा। इसमें सही चुन, चुनना था तो पहला वाला और तीसरा वाला सही है। मतलब कार्बोहाइड्रेट से प्रचुर सब्जियों में शकरकंद और आलू आते हैं। स्वीट पोटैटो इसको कहा जाता है शकरकंद को, और ये अदरक के जैसा डिजाइन वाला होता है, खाने में मीठा लगता है, व्रत में लोग खाते हैं। और जो प्रोटीन प्रचुर सब्जियां हैं उसमें हरी मटर और सेम का नाम ले सकते हैं। लेकिन आयरन रिच वेजिटेबल में आपके दिमाग में ये आ रहा होगा कि आयरन की जो कमी है उसको पूरा करने के लिए लोग सलाह देते हैं कि पालक खाइए। तो पालक में पाया जाता है, ऐसा नहीं है कि उसमें नहीं पाया जाता है, धनिया में भी पाया जाता है, लेकिन प्रचुर मात्रा में नहीं पाया जाता है। प्रचुर मात्रा में ये बथुआ और चौलाई में पाया जाता है, ठीक है, मूल रूप से बथुआ में पाया जाता है। तो यहाँ हमने देखा और इसका जो सही विकल्प है वो कौन सा होगा, इसमें से बी वाला हो जाएगा। माफ कीजिएगा, जो सी वाला है वो हो जाएगा। सी का मतलब ये है कि पहला और तीसरा इसमें सही है, जो दूसरा वाला है वो गलत है। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 71 को देखिए। यहाँ पर जो रासायनिक तत्व है और उनके द्वारा जो चिकित्सकीय इस्तेमाल किया जाता है, मतलब बीमारियों का इलाज किया जाता है, वो दिया हुआ है। तो ये सभी समस्थानिक है। यहाँ पर आयोडीन 131 है, फास्फोरस 32 है, ये आयोडीन का समस्थानिक हो गया, ये फास्फोरस का हो गया, और कोबाल्ट 60 ये कोबाल्ट का समस्थानिक है। तो आयोडीन 131 जो है ये थायराइड ग्लैंड की जो बीमारियां होती हैं, दिक्कतें होती हैं, डिसऑर्डर, उसको दूर करने में काम आता है। ट्यूमर की पहचान करनी है तो उसमें फास्फोरस 32 का इस्तेमाल किया जाता है। जो ब्लड कैंसर होता है उसके उपचार में कोबाल्ट 60 यूज होता है। तो आपको ये बताना है कि इसमें से रॉन्ग इन्फॉर्मेशन कौन सी। और 71 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से बी हो जाएगा, यानी दूसरा वाला। फास्फोरस 32 का जो दिया हुआ है वो गलत है। ट्यूमर की पहचान करने के लिए आर्सेनिक 74 नाम का जो समस्थानिक है उसका इस्तेमाल होता है। फास्फोरस 32 जो है ये भी ब्लड कैंसर के ही ट्रीटमेंट में यूज़ किया जाता है, ठीक है, तो इसका बी हो जाएगा। इसके बाद 72 को देखते हैं, सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. अब इसमें एक तरफ जांच दिया हुआ है, मतलब टेस्ट का नाम दिया है और वो किस ऑर्गन की जांच है या किस चीज़ की जांच है ये दिया हुआ है। तो ईईजी है, इसके अलावा ईएमजी है और मैमोग्राम है, इस प्रकार से ये दिया है। तो ईईजी जो है ये मस्तिष्क की जांच करता है, मतलब यहाँ पे इसका फुल फॉर्म दिया है उसको भी देखेंगे। ईएमजी जो है ये वक्ष की जांच करता है और मैमोग्राम जो है ये मांसपेशियों की जांच करता है।
यहाँ पे इलेक्ट्रोमाइक्रोग्राफी जो है ये वक्ष की जांच यानी चेस्ट की जो टेस्ट है वो करता है, और इलेक्ट्रोइंसेफेलोग्राफी जो है ये ब्रेन का टेस्ट करता है, और मैमोग्राम जो है ये जो मसल्स होती हैं उनका टेस्ट करता है। बताइए इसमें से करेक्ट कौन सा है। 72 को अगर आप देखेंगे तो सिर्फ पहला वाला सही है जो ई ई जी दिया हुआ है। ये वाला टेस्ट जो है ये ब्रेन के लिए होता है, बाकी जो नीचे वाले हैं वो उल्टा दिया हुआ है। मतलब इसमें अगर आप देखेंगे तो ई एम जी जो है ये मांसपेशियों की जांच के लिए होता है, और मैमोग्राम जो होता है ये वक्ष की मतलब चेस्ट की जो जांच होती है उसके लिए इस्तेमाल होता है। तो इसका करेक्ट आंसर चूंकि हमें चाहिए था तो पहला वाला हो जाएगा। इसके बाद 73 को देखते हैं। यहाँ ये कहा जा रहा है कि जिब्रेलिन पादप हार्मोन की खोज किसने की थी, और मिनामाटा रोग जो है, यहाँ मीना माता लिखा हुआ है तो ये किसी की माता नहीं है, मिनामाटा रोग जो है वो किसी तत्व की विषाक्तता के कारण हो जाता है। अब वो तत्व कौन सा है ये आप बताइए। तो जोनास साल्क ये खोजकर्ता का नाम दिया है, और कॉपर डार्विन और मैग्नीज, लुई पास्चर और बोरॉन, या कुरोसोवा और पारा। तो इसमें कोई एक अगर आपको पता रहेगा तो दूसरा आप बहुत आराम से सेलेक्ट कर लेंगे। और मिनामाटा के बारे में कौन नहीं जानता है, आप जानते ही हैं। इसका कौन सा आंसर होगा? डी वाला होगा। ये जो मरकरी होता है उसके प्रदूषण से जन, जनित रोग होता है, और कुरोसोवा के द्वारा जो जिब्रेलिन पादप हार्मोन है उसकी खोज की गई थी, और ये वृद्धि हार्मोन होता है। इसके बाद 74 को देखते हैं। सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. यहाँ पे प्लांट और एग्जाम्पल दिया हुआ है, तो थैलोफाइटा और उसका एग्जाम्पल यूलोथ्रिक्स है और स्पाइरोगायरा है। टेरिडोफाइटा में मॉस और मार्केशिया आता है। जिम्नोस्पर्म को अगर देखेंगे तो इसमें पाइंस और साइकस का नाम आता है, मतलब ये वेराइटी दी हुई है। तो इसमें से सही कौन सा है? देखिए 74 का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि पहला और दूसरा, पहला और दूसरा इसमें सही है, जो तीसरा वाला है वो गलत। यहाँ अगर देखा जाए तो जो मर्सीलिया है, मर्सीलिया और हॉर्सटेल ये टेरिडोफाइटा का एग्जाम्पल हो सकते हैं, और यहाँ एग्जाम्पल मॉस और मार्केशिया दिया हुआ है, इसीलिए जो बीच वाला है ये गलत है। चूंकि हमें गलत नहीं चाहिए था, हमें सही चाहिए था, तो हम दोनों ऊपर वाले जो हैं, मतलब ऊपर वाला और नीचे वाला, उसको चुनते हैं और हमारा जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। इसके बाद 75 को देखते हैं। Match list one to list two, यहाँ पे रूट्स के नाम दिए हैं और उसके बाद रिलेटेड प्लांट्स जो हैं वो दिए हुए हैं। तो आरोही मूल जो है ये राइजोफोरा में पाई जाती है, चूषक मूल या चूषण मूल जो होती है ये पान में पाई जाती है, अधिपादप मूल ऐसे दिया हुआ है। अब इसमें लिस्ट मैच नहीं है, वो मैच आपको करनी है। आर्किड है, अमरबेल है और अधिपादप मूल और श्वसनी मूल है, इस प्रकार से ये नाम दिए हुए हैं। मैच करके देखिए कि किस प्रकार की जड़ किस पौधे में पाई जाती है। जड़ों की भी अलग वैरायटी होती है। यहाँ जो विकल्प है उन्हें अच्छे से देख लीजिएगा। और देखिए इसका जो पेयर है या कोड वर्ड है वो सी वाला सही मैच करेगा, दूसरा चौथा तीसरा पहला, मतलब आरोही मूल जो है ये पान में पाई जाती है, पान एक बेल की तरह से होता है, लता होती है। और अधिपादप मूल जो है ये ऑर्किड में पाई जाती है, श्वसनी मूल जो है ये राइजोफोरा में पाई जाती है। इस प्रकार से इसका कनेक्शन है। यहाँ आप देख रहे हैं। और चूषण मूल जो है ये अमरबेल में पाई जाती है, इसकी तो जड़ ही नहीं होती है, किसी भी पौधे में चढ़ जाएगा और उसके बाद उसी से खुराक लेगा। इस प्रकार से आगे बढ़ते हैं। क्वेश्चन नंबर 76 को देखिएगा, यहाँ पे गलत विकल्प का आपको चयन करना है। ये पहले से ही मैच है, एक तरफ इन्वेंशन दिया हुआ है और दूसरी तरफ इन्वेंटर, इन्वेंटर का नाम दिया हुआ है, तो कौन सा किससे मैच नहीं कर रहा है वो आपको देखना था। प्रिंटिंग इक्विपमेंट्स जो है उनकी खोजकर्ता ये जेनसन के द्वारा की गई थी, और माइक्रोस्कोप के खोजकर्ता ये जोहान्स गुटेनबर्ग थे, तापदर्शी के खोजकर्ता गैलीलियो गैलीली थे, और लॉग पद्धति या जो लघुगणक प्रणाली है लॉगरिथम वाला जो टेक्नोलॉजी होता है, मैथमेटिक्स की एक ब्रांच है, तो उसके जॉन नेपियर खोज करता थे। आप ये बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है, 76। और इसका जो डी वाला है वो सही हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि इसमें से कुछ भी जो है वो गलत नहीं, सभी सही। छपाई यंत्र जोहान्स गुटेनबर्ग का है, ठीक। अब इसमें समस्या ये है कि जो उत्तर दिया है वो गलत दिया है। डी वाला कैसे हो जाएगा? छपाई यंत्र जो है या प्रिंटिंग वाला जो इक्विपमेंट्स है उसकी बात की जाए तो जोहान्स गुटेनबर्ग के द्वारा इसकी जो इन्वेंशन है वो की गई थी। सूक्ष्मदर्शी की अगर बात करें तो जचियारस जैनसन का नाम आता है। तापदर्शी की अगर बात करें तो गैलीलियो गैलीली का नाम इनके साथ जुड़ा हुआ है और लॉग पद्धति का बिल्कुल ठीक है। तो इसमें जो करेक्ट आंसर है वो दिया ही नहीं, इसकी जो मैचिंग है वो परफेक्ट थी नहीं और इसमें डी वाला कह दिया, मतलब छपाई यंत्र को आप किससे मिलाइएगा, ये मिल जाएगा जोहान्स गुटेनबर्ग से, ठीक है। उसके बाद सूक्ष्मदर्शी को अगर आप मिलाएंगे तो ये जैनसन से मिल जाएगा, तापदर्शी को अगर मिलाएंगे तो ये गैलीलियो गैलीली से मिलेगा और लॉग पद्धति वाला पहले से ही मैच है। इसके बाद आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 77 को देखते हैं। राशियों और उनके निगमन सूत्रों का सही यहाँ जो मिलान है उसको आपको देखना है। तो निगमन सूत्र का यहाँ दिया हुआ है, प्लांक नियतांक है, प्लैंक कांस्टेंट है, प्रकाश ऊर्जा बटे ताप, ये इसका फार्मूला है। वेग प्रवणता यानी वेलोसिटी ग्रेडियंट जो है इसमें change in velocity upon distance यानी वेग परिवर्तन बटे दूरी, ये इसका फार्मूला है। श्यानता गुणांक यानी जो कोफिशिएंट ऑफ विस्कोसिटी है, इसका अगर फार्मूला हम लोग देखना चाहें तो बल बटे क्षेत्रफल गुणे वेग प्रवणता यानी force upon area into velocity gradient. और बोल्ट्जमैन कांस्टेंट को अगर देखें तो काइनेटिक एनर्जी अपॉन हीट, ये इसका फार्मूला है। आपको ये बताना है कि इनका जो निगमन सूत्र है उसमें से कौन सा इनसे मैच कर रहा है, जो सही मैच कर रहा है वही चुनना है। और 77 का जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि दूसरा, तीसरा, चौथा ये इसमें परफेक्ट मैच है, लेकिन जो ऊपर वाला प्लैंक कांस्टेंट का दिया हुआ है वो ऊर्जा बटे ताप होता है, ठीक। अब वो प्रकाश ऊर्जा है अथवा नहीं, ये देखने वाली बात। इसके बाद क्वेश्चन नंबर 78 को देखते हैं। गलत विकल्प का यहाँ चयन करना है तो सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. देखिए शरीर का औसत तापमान जो है ये सामान्यतः 37 डिग्री सेल्सियस यानी 37 डिग्री सेल्सियस होता है। औसत तापमान अगर फ़ारेनहाइट में देखें तो छियानवे दशमलव आठ डिग्री फ़ारेनहाइट होता है। शरीर का औसत तापमान सामान्यतः 310 डिग्री केल्विन होता है और शरीर का जो फ़ारेनहाइट का सेल्सियस से मान यहाँ कन्वर्जन है, मतलब फ़ारेनहाइट और सेल्सियस के मान में माइनस बीस डिग्री पर बराबर का जो आंकड़ा है वो देखा जाता है। यहाँ पे जो आंकड़ा दिया है उसे देख लीजिए और बताइए कि इसमें से इनकरेक्ट कौन सा है। चार अलग-अलग ये तापमान के संबंध में दिए हुए यहाँ पे डाटा है। और 78 को अगर आप देखें तो इसमें से डी वाला हो जाएगा। गलत चुनना था और गलत कुछ भी नहीं है, जितने हैं वो सभी सही है। शरीर का जो औसत तापमान होता है अगर उसे आप डिग्री सेल्सियस में नापेंगे, थर्मामीटर में दोनों जो फैसिलिटी है वो उपलब्ध होती है, आप उसमें डिग्री सेल्सियस में भी नाप सकते हैं और फ़ारेनहाइट में भी। तो फ़ारेनहाइट में जो सामान्य तापमान होना चाहिए वो छियानवे दशमलव आठ होना चाहिए, उससे ज़्यादा है तो फिर बुखार की कंडीशन देखी जा सकती है। और शरीर का औसत तापमान यहाँ जो दिया है वो भी सही है और फ़ारेनहाइट और सेल्सियस के बीच का जो बराबर वाला आंकड़ा है वो भी सही है, तो इसका डी हो जाएगा। इसके बाद 79 को देखते हैं। Select the incorrect option. Kinesthetics के अंतर्गत सापेक्ष गतिशील सतहों के मध्य लगने वाले बल का अध्ययन किया जाता है।
मतलब रिलेटिवली मूविंग सरफेस जो है उसकी स्टडी की जाती है। और उसके बाद हॉरोलॉजी जो है इसके अंतर्गत समय के मापन का अध्ययन किया जाता है और ट्राइबोलॉजी में शरीर की भाषा का अध्ययन किया जाता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से गलत कौन सा है? जो गलत है उसी का चुनाव करना है। क्वेश्चन नंबर सेवेंटी नाइन सी हो जाएगा। सी का मतलब ये है कि पहला और तीसरा, पहला और तीसरा इसमें गलत है। ट्राइबोलॉजी के अंतर्गत जो सापेक्ष गतिशील सतह होती है उसके मध्य लगने वाले जो बल होते हैं, फोर्सेस होते हैं, उसकी स्टडी की जाती है। और काइनेस्थेटिक्स जो है इसके अंतर्गत शरीर की भाषा का अध्ययन किया जाता है। ये इसका करेक्ट होगा। आगे चलते हैं, ये उल्टा दे रखा था और इसीलिए हमने सी को चुना है। क्वेश्चन नंबर 80 को देखते हैं। सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. विद्युत जनरेटर न्यूटन की गति के तीसरे नियम पर काम करता है, थर्ड लॉ ऑफ मोशन। और उसके बाद वायुयान बर्नौली के जो द्रव गति के सिद्धांत है, मतलब बर्नौली का जो फ्लूइड डायनेमिक्स का प्रिंसिपल है, उस पर वर्क करता है। रॉकेट का प्रक्षेपण ये विद्युत चुंबकीय प्रेरण के सिद्धांत पर काम करता है, मतलब इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पर काम करता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से करेक्ट ऑप्शन कौन सा है, और इसका बी हो जाएगा। सिर्फ दूसरा वाला सही है इसमें, बाकी जितने हैं वो सब गलत हैं। जो रॉकेट का प्रक्षेपण होता है वो थर्ड लॉ ऑफ न्यूटन, मतलब जो न्यूटन का गति का तीसरा नियम है, क्रिया और प्रतिक्रिया का नियम, उसके अकॉर्डिंग काम करता है। और विद्युत जनरेटर या विद्युत चुंबकीय प्रेरण का जो सिद्धांत है ये आपस में मैच कर सकते हैं। तो यहाँ दे रखा है कि वो न्यूटन के तीसरे नियम पर काम करता है, नहीं, विद्युत जनरेटर जो है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन पे वर्क करता है। और रॉकेट का जो प्रक्षेपण होता है उसमें आप देखते हैं कि गर्म गैसें ईंधन को प्रज्वलित किया जाता है, तो गर्म गैसें बहुत तेजी से नीचे की ओर दबाव डालती हैं, बहुत पूरा धुआं उठ जाता है वहाँ। तो वो गर्म गैसें पृथ्वी पर दबाव डालती हैं और पृथ्वी उसके बदले में प्रतिक्रिया करती है, यानी रिएक्शन देती है, और उस रिएक्शन के परिणाम स्वरूप रॉकेट को स्पीड प्राप्त होती है, गति प्राप्त होती है, और ये जो गति है वो उसे इसके वेलोसिटी को गेन करने में मदद करती है। जो पलायन वेग होता है उससे ज़्यादा का वेग होगा तभी आप पृथ्वी की कक्षा जो गुरुत्वाकर्षण क्षेत्र है उससे निकल पाएंगे। तो ऐसा इसीलिए किया जाता है। ठीक, इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 81 को देखते हैं। भौतिक राशि और उनके जो एसआई मात्रक है उनका सही विकल्प आपको मिलान करके देखना है। तो संवेग का न्यूटन सेकेंड स्क्वायर होता है, ऐसे दिया हुआ है, मतलब ये मात्रक दे रखे हैं और ये सब कैसी है, एसआई यूनिट है। तो संवेग का जो यूनिट है वो न्यूटन सेकेंड स्क्वायर है। पराध्वनिक गति जो होती है यानी सुपरसोनिक स्पीड, उसको मैक में मेजर करते हैं। मैग्नेटिक फील्ड का जो मात्रक होता है वो टेस्ला है और मैग्नेटिक इंटेंसिटी का मात्रक गॉस है। आप ये बताइए कि एसआई मात्रकों के बारे में इसमें से सही कौन सा है? डी हो जाएगा। डी का मतलब यह है कि कुछ भी तो सही नहीं है। संवेग का न्यूटन सेकंड होता है, यहाँ पे सेकंड स्क्वायर दिया हुआ है। चुंबकीय क्षेत्र का गॉस होता है, चुंबकीय तीव्रता का टेस्ला होता है। इस प्रकार से हम देख रहे हैं। तो इसमें कोई भी पेयर ऐसा नहीं है जिसे कि आप चुन सकें। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 82 को देखते हैं। सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन. अनिश्चितता का सिद्धांत यानी प्रिंसिपल ऑफ अनसर्टेनिटी, ये हैंस ओस्टेड का है। इलेक्ट्रॉन की तरंग प्रकृति का सिद्धांत यानी principle of wave nature of electron, ये डे ब्रॉगली का है। विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव का जो सिद्धांत है, the principle of magnetic effect of electric current, ये वर्नर हाइजेनबर्ग का है या वार्नर हाइजेनबर्ग का है। इसके बाद प्रकाश का कणिका सिद्धांत यानी फोटॉन थियरी ऑफ लाइट, ये न्यूटन के द्वारा दिया गया है। तो इसमें से इनकरेक्ट जो ऑप्शन है वो कौन सा है? सभी गलत नहीं हो सकते, कुछ तो सही है ही है, लेकिन कुछ गलत है और वो आपको चुनने हैं। तो इसमें अगर आप देखें तो सी वाला हो जाएगा। सी का मतलब यह है कि जो इसका पहला और तीसरा है वही गलत है।
यहाँ अगर आप देखिए, जो पहला और तीसरा विकल्प है वो गलत है। मतलब अनिश्चितता का सिद्धांत किसने दिया था? ये वर्नर हाइजेनबर्ग का था। हाइजेनबर्ग का जो अनसर्टेनिटी प्रिंसिपल है उसे आप देखते हैं। और विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव का जो सिद्धांत है ये ओस्टेड का दिया हुआ है, यहाँ उल्टा दे रखा है, तो इसीलिए इसका जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से कौन सा होगा? सी वाला हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं, 83 को देखिए, इसमें ये कहा जा रहा है कि कौन से दो महत्वपूर्ण दिवस एक ही महीने के दौरान मनाए जाते हैं। ऊर्जा संरक्षण दिवस है, ये राष्ट्रीय स्तर के दिवस है, तो राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस है, राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस है और आयुध निर्माण दिवस है। ये जो डेज हैं इनके बारे में आपको पता होना चाहिए, मतलब डेट मालूम रहेगी तभी आप पता लगा पाएंगे कि एक महीने में, एक महीने में ही पड़ने वाले जो दो दिवस हैं वो कौन से। और 83 का जो करेक्ट आंसर है वो डी हो जाएगा। इसमें से नॉन ऑफ these वाला जो ऑप्शन है वो परफेक्ट होता है। राष्ट्रीय ऊर्जा संरक्षण दिवस ये 14 दिसंबर को मनाया जाता है, इसकी जो तारीख है वो 14 दिसंबर की। राष्ट्रीय विज्ञान दिवस को अगर आप देखें तो ये 28 फरवरी को मनाया जाता है, इसकी डेट भी याद रखिएगा। और राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस जो है वो 11 मई को मनाया जाता है, इसकी जो तारीख है वो 11 मई है। और आयुध निर्माण दिवस जो है वो 18 मार्च को मनाया जाता है। इस प्रकार से हम इसमें देख रहे हैं, ठीक। तो आगे चलते हैं, इसका कोई भी सही नहीं था। क्वेश्चन नंबर 84 को देख लेते हैं। वेंचुरी मीटर जो है ये दो स्थानों के बीच में समाचारों और संदेशों को भेजने के लिए इस्तेमाल किया जाता है। टेलीप्रिंटर जो होता है ये उपकरण दूर से टेलीग्राफिक संदेशों को प्राप्त करके स्वतः ही प्रिंट कर लेता है। टेलेक्स जो होता है ये एक पाइप में द्रव के प्रवाह की गति को मापने के लिए यूज किया जाता है। मापक यंत्रों के नाम दिए हैं, इसमें से करेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। प्रश्न संख्या 84 आप देख रहे हैं और इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। सिर्फ दूसरा इसका सही है। टेलीप्रिंटर के बारे में जो दिया है वही एकमात्र परफेक्ट है, ऊपर नीचे वाला गलत दिया है। वेंचुरी मीटर जो होता है ये पाइप के अंदर द्रव के प्रवाह की गति को, उसके दबाव को नापने का काम करता है। यहाँ पर ये वाला इधर होना चाहिए था। और टेलेक्स का काम ये होता है दो स्थानों के बीच में समाचारों या संदेशों को भेजने और प्राप्त करने के लिए यूज होता है। आगे बढ़ते हैं, तो इसका करेक्ट आंसर कौन सा था? सिर्फ बी वाला। क्वेश्चन नंबर 85, 85 में ये कहा जा रहा है कि इनकरेक्ट ऑप्शन चूज करिएगा। यहाँ भी मापक यंत्र का ही नाम दिया है। तो एक्टिनोमीटर है, ये सूर्य की किरणों की तीव्रता मापता है। और एपिस्कोप जो है ये अपारदर्शी चित्रों का पर्दे पर प्रतिबिंब प्राप्त करने के लिए यूज किया जाता है। इसमें से गलत कौन सा है? गलत इसका डी वाला है। डी वाले का मतलब यह है कि इसमें से कोई भी गलत नहीं। जो विकल्प इसका हमने चुना है वो डी वाला है, नॉन ऑफ these. दोनों सही है, दोनों में कोई समस्या नहीं। तो समस्या नहीं है तो आगे चलते हैं। 86 को देखिए, यहाँ पे ऑड आपको चुनना है। तो एक फर्मी है, एक टेरोमीटर है, एक माइक्रोमीटर है और एक, एक पिकोमीटर है। इसमें से विषम कौन सा है? तो इसे अगर आप देखें तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी हो जाएगा। इसमें जो टेरोमीटर है या टेरामीटर इसको कहा जाता है, टेरोमीटर कहेंगे तो थोड़ा सा कंफ्यूजन हो जाएगा। इसका करेक्ट जो प्रोनाउंसिएशन है वो टेरामीटर, ये इसमें गलत है। मतलब गलत का तात्पर्य यह है कि ये ऑड है, इनसे भिन्न है। एक फर्मी जो है यहाँ आप देख सकते हैं ये 10 की घात माइन, माइनस पंद्रह मीटर के इक्वल होता है। एक टेरामीटर जो होता है या टेरामीटर जो होता है वो 10 की घात 12 मीटर के इक्वल होता है। यहाँ ध्यान दीजिएगा बाकी जितने हैं वो माइनस की कोटि के हैं, मतलब ten to the power minus में सब चलेंगे। लेकिन जो टेरामीटर होता है वो ten to the power twelve के इक्वल होता है। ये अकेले पॉजिटिव पावर वाला देखा जा रहा है। माइक्रोमीटर को आप जानते ही हैं कि ten to the power minus six metre होता है और picometre ten to the power minus twelve होता है। तो बाकी सभी माइनस वाले हैं, ये अकेले प्लस वाला है और इसका जो ट्वेल्व वाला पावर है इसको याद रखिए। इसके बाद आगे चलते हैं।
यहाँ पर इनकरेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो सामान्य कागज की मोटाई दस की घात माइनस आठ मीटर होती है, दस की घात माइनस आठ मीटर होती है। दस की घात माइनस आठ का मतलब समझ रहे हैं, ये एक बटे दस की घात आठ होगा। अब आप समझ सकते हैं यहाँ एक के आगे आठ जीरो लगेगा और उसका फिर एक में डिवीजन किया जाएगा तो कितनी छोटी राशि प्राप्त होगी। और उसके बाद हाइड्रोजन अणु का जो आकार होता है वो दस की घात माइनस दस मीटर का होता है, यानी और कम होता है। और प्रकाश की तरंग दैर्घ्य जो होती है यानी वेवलेंथ ऑफ लाइट वो ten to the power minus seven metre के इक्वल होती है। तो आपको ये बताना है कि इसमें से इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है। देखिए सिर्फ पहला गलत है, इसमें पहला वाला गलत है। Thickness of normal paper ten to the power minus eight metre दे रखा है, जबकि ये ten to the power minus four होती, ten to the power minus four होती। इसके बाद आगे चलते हैं, इसका ए वाला करेक्ट है और नीचे वाले जो दोनों हैं वो सही हैं, तो उनको भी देख लीजिएगा। क्वेश्चन नंबर 88 को देखते हैं। Arrange the following object in descending order based on their mass, मतलब इनके जो द्रव्यमान है उसके आधार पर इन्हें अवरोही क्रम में आपको अरेंज करना है। तो रेड ब्लड सेल्स हैं, डस्ट पार्टिकल है, रेन ड्रॉप है और मॉस्किटो है। मच्छर भी इसमें आ गया, क्योंकि खून है तो मच्छर आएगा ही। अब इसमें आप बताइए अवरोही क्रम कौन सा होगा द्रव्यमान के आधार पर, यानी सबसे बड़े वाले को सबसे पहले रखेंगे और सबसे छोटा वाला जो है उसको सबसे बाद में रखेंगे। और 88 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से बी वाला हो जाएगा। बी का मतलब यह है कि चौथा पहले, मच्छर का भार सबसे ज़्यादा होता है, द्रव्यमान की बात हो रही है, भार कहना यहाँ सही नहीं रहेगा, तो मच्छर का जो मास है वो सबसे ज़्यादा होता है। उसके बाद सेकंड वाला है यानी डस्ट पार्टिकल है। उसके बाद आप देखिए कि लाल रुधिर कणिकाएं जो होती हैं वो है। इस प्रकार से हम देख रहे हैं और लास्ट में वर्षा की बूंद को हम देख सकते हैं। अब वर्षा की बूंद का थोड़ा सा यहाँ डिस्प्यूट वाला सिस्टम है, कहने का मतलब ये कि आकार भिन्न भिन्न होता है, वर्षा की बूंद हमेशा एक नॉर्मल साइज की रहे ये आवश्यक नहीं। तो यहाँ फुहारों की बात हो रही है शायद, इतना हमने देखा और डी वाले को चुनते हैं। इसके बाद आगे चलते हैं, यहाँ जो नेक्स्ट क्वेश्चन, और जरा सा क्वेश्चन नंबर 88 में थोड़ा करेक्शन कर लीजिए, इसका जो आंसर है वो बहुत सही नहीं दिया है और उस हिसाब से करेंगे तो प्रश्न गलत हो जाएगा। मतलब लाल रुधिर कोश-, कोशिकाएं जो होती हैं उसका दस की घात माइनस तेरह इसमें किलोग्राम में द्रव्यमान नापा जाता है। दस की घात माइनस तेरह है, याद रखिएगा, मतलब ten to the power minus thirteen. धूल के कण जो होते हैं डस्ट पार्टिकल, उनका ten to the power minus nine होता है। वर्षा की जो बूंद होती है उसका ten to the power minus six होता है और मच्छर का जो है वो ten to the power minus five होता है। यहाँ उल्टा दे रखा था, तो इसका जो करेक्ट आंसर है वो कौन सा इसमें से होना चाहिए, देखकर बताइए। ये बी वाला रहेगा, यहाँ पे थोड़ा सा करेक्शन है, इसको कर लीजिएगा, ठीक, बी वाला इसका परफेक्ट। आगे बढ़ते हैं, अब सही है ये। क्वेश्चन नंबर 89, 89 में ये कहा जा रहा है कि choose odd among the following. यहाँ पे टरबाइन, डायनेमो, कार की बैटरी और पवन चक्की दे रखी है, मतलब विंड मिल। इसमें से ऑड कौन सा है? तो इसमें अगर आप देखें तो टरबाइन, कार की बैटरी, पवन चक्की, डायनेमो इस प्रकार से है। कौन सा विषम होगा? तो सी वाला हो जाएगा। कार की बैटरी इसमें से अलग है, बाकी जितने हैं वो इसमें एक जैसे हैं। कैसे? तो टरबाइन जो है वो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है, डायनेमो यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलता है और पवन चक्की यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है। ये सब काम है। जबकि कार की बैटरी क्या करती है? ये रासायनिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में बदलती है, इसीलिए ये भिन्न है। इसके बाद 90 को देखते हैं, गलत विकल्प का चयन करना है तो जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है वो न्यूक्लियर फ्यूजन के प्रिंसिपल पर वर्क करता है, यानी नाभिकीय संलयन के सिद्धांत पर काम करता है।
और डिजिटल लॉजिक जो है इसका बेस यहाँ पे आप देख रहे हैं is based on principle of electronic circuit. मतलब डिजिटल लॉजिक गेट वगैरह जो होते हैं, मतलब एंड गेट होता है, और गेट होता है, नैंड गेट होता है, ये सब आपने जो डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स है उसमें पढ़ रखा होगा। तो वो सब जो काम है वो किस चीज़ पर बेस करता है, वो इलेक्ट्रॉनिक सर्किट पर आधारित होता है। और radio work on principle of transmission of electromagnetic wave, यानी जो रेडियो होता है वो विद्युत चुंबकीय तरंगों के संचरण के सिद्धांत पर काम करता है। गलत इसमें से कौन सा है ये बताइए। क्वेश्चन नंबर 90, और इसका सिर्फ पहला वाला गलत है, स्पष्ट दिखाई दे रहा है। परमाणु भट्टी या जो न्यूक्लियर रिएक्टर होता है वो नाभिकीय विखंडन के सिद्धांत पर काम करता है। यहाँ पर नियंत्रित श्रृंखला अभिक्रिया होती है, यानी यूरेनियम 235 या जो भी ईंधन इस्तेमाल किया जाए रेडियो एक्टिव, उसका विखंडन करवाया जाता है। और विखंडन के बाद जो बेहिसाब ऊर्जा निकलती है उसको यहाँ कंट्रोल में करके उसका सही तरीके से इस्तेमाल करते हैं। न्यूक्लियर फ्यूजन इसमें नहीं होता है, ठीक है। और नीचे वाला दोनों सही है तो उसको आप ध्यान दीजिएगा, इसका ए वाला करेक्ट हो जाएगा। 91 को देखते हैं, which of the following two cells have the equal electromotive force. विद्युत वाहक बल इसमें से किन दो सेलों का एक बराबर है? डेनियल सेल, शुष्क सेल, लेक्लांशे या सीसा संचायक। इसमें आप देख सकते हैं सेल्स के नाम दिए हैं और इसमें से जो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स इक्वल हो दोनों का वही आपको चुनना है। 91 का बी वाला सही रहेगा। बी का मतलब यह है कि दूसरा और तीसरा ड्राई सेल और लेक्लांशे, इनका जो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स है वो मैच करता है। डेनियल सेल का कितना होता है? तो डेनियल सेल का ये होता है 1.08 वोल्ट में यहाँ पर नापते हैं, ठीक। उसके बाद शुष्क सेल यानी जो ड्राई सेल है उसका अगर देखें तो ये 1.50 होता है, और लेक्लांशे को देखिए तो ये भी 1.50 होता है, इसलिए दोनों इक्वल हैं। और लास्ट में है सीसा संचायक यानी लेड एक्यूमुलेटर सेल जो है वो 2.0 होता है सबसे अधिक। तो सबसे अधिक किसका होता है ये भी आपको पता होना चाहिए। फिलहाल आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर 92। 92 में ये कहा जा रहा है कि सेलेक्ट द करेक्ट ऑप्शन. विद्युत धारा एक सदिश राशि है यानी एक वेक्टर क्वांटिटी है। Chemical energy is converted into electrical energy by photo electric cell, मतलब प्रकाश विद्युत सेल के द्वारा रासायनिक ऊर्जा का रूपांतरण विद्युत ऊर्जा में होता है। और विद्युत सेल जो होती है मतलब इलेक्ट्रिक सेल, उसमें विकिरण ऊर्जा का रूपांतरण विद्युत ऊर्जा में होता है। अब आप ये बताइए कि सही कौन सा है? तो 92 का डी वाला हो जाएगा, इसमें कुछ भी जो है वो सही नहीं, ठीक। विद्युत धारा कैसी राशि है? ये अदिश राशि है यानी स्केलर क्वांटिटी है, वेक्टर क्वांटिटी नहीं है। यहाँ पे परिमाण की ही आवश्यकता होती है, दिशा नहीं चाहिए। और विद्युत सेल में रासायनिक ऊर्जा का रूपांतरण विद्युत ऊर्जा में होता है, जबकि प्रकाश विद्युत सेल जो होती है उसमें विकिरण ऊर्जा का रूपांतरण विद्युत ऊर्जा में होता है। ये इसमें उल्टा दे रखा था तो इसीलिए कुछ भी सही नहीं। इसके बाद आगे चलते हैं 93 को देखिए। यहाँ पर एक तरफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव्स के नाम दिए हैं और दूसरी तरफ उसके जो खोजकर्ता यानी एक्सप्लोरर्स हैं उनके नाम दिए हुए हैं। तो पराबैंगनी किरणें हैं न्यूटन उसके आगे लिखा है, दृश्य किरणें हैं हेनरिक हर्टज के द्वारा खोजी गई, अवरक्त किरणें हैं विलियम हर्शल के द्वारा खोजी हुई, और लघु रेडियो तरंगे यानी जो शॉर्ट रेडियो वेव्स होती हैं उनको खोजने वाले जॉन विल्मर रिटर थे। आप ये बताइए कि इसमें से सही कौन सा है? कोई एक ही सही होगा और बाकी सब गलत होंगे। तो 93 का जो करेक्ट आंसर है वो इसमें से सी वाला हो जाएगा। इंफ्रारेड रेडिएशन का जो दिया हुआ है वो इसमें से एकमात्र, मतलब कहने का तात्पर्य यह है कि जो अल्ट्रावायलेट रेज है वो जो, जोहान्स विलियम रिटर के द्वारा खोजी गई थी।
जो विजिबल लाइट्स होती हैं, विजिबल रेज होती है, वो न्यूटन के द्वारा। लघु रेडियो तरंगे ये हेनरिक हर्टज के द्वारा। इसमें सही कौन सा है एकमात्र? ये अवरक्त वाला, इंफ्रारेड वाला। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 94, यहाँ ये कहा जा रहा है कि मेसर के उपयोग के बारे में सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो आंखों की शल्य चिकित्सा में मेसर का इस्तेमाल किया जाता है। लेसर और मेसर आपने पढ़ा होगा, मतलब लेजर और मेजर। इसके बाद दांत का उपचार करने में इसका यूज किया जाता है डेंटल ट्रीटमेंट में, और treatment of various type of cancers यानी विभिन्न प्रकार के जो कैंसर होते हैं उसके उपचार में यूज होता है। तो मेसर का इस्तेमाल कहाँ कहाँ होता है? और 94 को अगर आप देखें तो डी वाला हो जाएगा। इसमें सही विकल्प आपको चुनना था। लेजर का उपयोग इन सारी चीज़ों में होता है, मेजर का उपयोग नहीं होता है। इसे आप देख लीजिए, ये जितने भी इस्तेमाल आप देख रहे हैं ये लेजर के इस्तेमाल है। लेजर का इस्तेमाल आंखों की शल्य चिकित्सा में होता है, लेजर थेरेपी आप देखते ही हैं। दांत के उपचार में होता है, कैंसर के उपचार में होता है। मेजर का यूज कहाँ पे होता है? तो मेजर का फुल फॉर्म होता है microwave amplification by stimulated emission of radiation. ठीक, ये माइक्रोवेव के सहारे काम करता है, तो इसमें से कोई भी जो पेयर है वो सही नहीं। इसके बाद 95 को देखते हैं। यहाँ ये कहा जा रहा है कि select the correct option related to use of laser. अभी लेजर के बारे में बात हुई, अब यहाँ फिर से तो एरोसॉल का अध्ययन करने में, बादलों की संरचना मालूम करने में, वायुमंडलीय घटनाओं का अध्ययन करने में, ध्वनि प्रदूषण को मापने में। बताइए इसमें से सही कौन सा है जो कि इसके इस्तेमाल से जुड़ा हुआ है। और 95 का इसमें से डी वाला हो जाएगा, नॉन ऑफ दीज, इसमें से कोई नहीं। एरोसॉल का अध्ययन करना, बादलों की संरचना ज्ञात करना, और इसके अलावा अगर देखा जाए तो वायुमंडलीय घटनाओं का भी अध्ययन करना और ध्वनि प्रदूषण की माप करना, जांचना वगैरह, ये सब लिडार का काम। ठीक, लिडार का काम है। लिडार का मतलब क्या होता है? लाइट डिटेक्शन एंड रेंजिंग। ठीक, आगे चलते हैं, अगले प्रश्न को देखते हैं। नॉन ऑफ दीज इसका था। गलत विकल्प इसमें चुनना है तो घेंघा रोग में आयोडीन के समस्थानिक यानी आई वन फिफ्टी सेवन का यूज किया जाता है। ये आयोडीन का समस्थानिक है यानी आइसोटोप है। इसके बाद रेडियो सक्रिय जो समस्थानिक होते हैं, मतलब रेडियो एक्टिव जो आइसोटोप्स होते हैं, उनका उपयोग भूमिगत तेल और गैस पाइपलाइन जो होती है उनके अंदर जो लीकेज होता है उसका पता लगाने के लिए किया जाता है। और न्यूक्लियर रिएक्टर में यूरेनियम के समस्थानिक का इस्तेमाल किया जाता है। तो आप ये बताइए कि इसमें से इनकरेक्ट ऑप्शन कौन सा है। प्रश्न आप देख रहे हैं, ए वाला हो जाएगा। ए का मतलब यह है कि केवल पहला जो घेंघा रोग के बारे में दिया हुआ है। घेंघा रोग के उपचार में आयोडीन का समस्थानिक बेशक इस्तेमाल होता है, लेकिन उसका जो नंबर दिया है वो 157 नहीं होगा बल्कि 131 होगा। आयोडीन 131 जो है वो घेंघा रोग के उपचार में इस्तेमाल किया जाता है। बाकी जो दोनों दिए हैं वो सही दिया है। परमाणु भट्टी में यूरेनियम के समस्थानिक का इस्तेमाल किया जाता है, पोलोनियम का नाम आपने सुना होगा। इस प्रकार से बहुत सारे तत्व होते हैं जो कि रेडियो सक्रिय होते हैं और वो ईंधन के तौर पे इस्तेमाल होते हैं। कई बार उनके जो समस्थानिक होते हैं वो ज़्यादा सक्रिय और ज़्यादा रेडियो एक्टिव पाए जाते हैं, तो उनको यूज़ किया जाता है अधिक जो दक्षता है उसको प्राप्त करने के लिए। इसके बाद 97 को देखते हैं, सही विकल्प का आपको चयन करना है। तो यहाँ पे डाईमैग्नेटिक सबस्टेंसेस हैं, पैरामैग्नेटिक सबस्टेंसेस हैं और फेरोमैग्नेटिक सबस्टेंसेस हैं। तो जो प्रतिचुंबकीय पदार्थ होते हैं उसमें जस्ता, ऑक्सीजन और बिस्मथ आते हैं। अनुचुंबकीय जो होते हैं यानी पैरामैग्नेटिक, उसमें सोडियम, जल और प्लेटिनम आते हैं। जो फेरोमैग्नेटिक यानी लौह चुंबकीय होते हैं उसमें लोहा, निकल और मैग्नेटाइट का नाम आता है। तो सही कौन सा है जरा बताइए।
देखिए इसका सी हो जाएगा, केवल तीसरा वाला इसमें सही है, यानी जो लौह चुंबकीय का दिया हुआ है यही एकमात्र सही है। प्रतिचुंबकीय पदार्थों में जस्ता, जल यानी पानी और बिस्मथ आते हैं, और अनुचुंबकीय पदार्थों में सोडियम, ऑक्सीजन और प्लेटिनम का नाम आप ले सकते हैं। ठीक, तो इसका सिर्फ तीसरा वाला ही सही था। 98 को देखते हैं, सेलेक्ट द इनकरेक्ट ऑप्शन। जो जरा दृष्टि दोष होता है यानी सिलेंड्रिकल लेंस का उसमें यूज किया जाता है, ये बताया गया है। तो जरा दृष्टि दोष में बेलनाकार लेंस यानी सिलेंड्रिकल लेंस यूज किया जाता है। और उसके बाद आबिंदुकता रोग जो होता है या दोष आप कह सकते हैं, उसके उपचार के लिए द्विफोकसी लेंस यानी बाईफोकल लेंस जो है उसका यूज किया जाता है। और निकट दृष्टि दोष जो होता है यानी मायोपिया की बात हो रही है, उसमें अवतल लेंस का इस्तेमाल किया जाता है, कॉन्केव लेंस की बात हो रही है। तो इसमें गलत कौन सा है, कौन से आंख की बीमारी के लिए कौन सा लेंस यूज होता है, ये आपको पता होना चाहिए। और 98 का जो करेक्ट आंसर है वो ए हो जाएगा। ए का मतलब ये है कि पहला और दूसरा इसमें गलत है, पहला और दूसरा गलत है, तीसरा वाला सही है, तो तीसरे वाले को आप याद रखेंगे। जरा दृष्टि दोष जो होता है यानी बुढ़ापे के कारण या आयु की अवस्था जो है जब बढ़ जाती है तो उस कंडीशन में जो आंखों में कमजोरी आती है उसके उपचार के लिए जो बाईफोकल लेंस है उसका इस्तेमाल किया जाता है। और आब, आबिंदुकता नाम का जो रोग है इसको अगर देखा जाए तो इसके दोष के उपचार के लिए बेलनाकार लेंस यूज किया जाता है। यहाँ उल्टा दे दिया है, बेलनाकार इधर होगा और द्विफोकस इधर होगा। इसके बाद आगे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर 99 आप देख रहे हैं, निम्नलिखित पदार्थों को उनके क्रिटिकल एंगल के मान के आधार पर अवरोही क्रम में सजाइए। यहाँ पे जो क्रांतिक कोण होता है उसी के मान के आधार पे आपको जो सबसे ज़्यादा मान वाला है उसको सबसे पहले रखना है और सबसे कम वाले को सबसे बाद में रखना है। तो यहाँ पे कुछ पदार्थों के नाम दिए हैं जिसमें कि पानी, फ्लिंट ग्लास, फ्लिंट, फ्लिंट ग्लास है, इसके अलावा क्राउन ग्लास है और हीरा यानी डायमंड है। अब इनका जो क्रांतिक कोण है वो अगर आपको थोड़ा सा अंदाजा होगा तो आप अरेंज कर सकते हैं। देखिए इसका जो सही अरेंजमेंट है वो बी वाला हो जाएगा, इसका जो करेक्ट आंसर है वो बी वाला हो जाएगा। पहला, तीसरा, दूसरा, चौथा, ये इसका सही क्रम है। ठीक, इस हिसाब से इसे अरेंज कर लेंगे। पानी का जो क्रांतिक कोण होता है वो अड़तालीस दशमलव सात पाँच डिग्री होता है। यहाँ पे एंगल के हिसाब से उसे देखेंगे तो ये अड़तालीस दशमलव सात पाँच डिग्री है। फ्लिंट कांच का अगर देखा जाए तो सैंतीस दशमलव तीन एक है, क्राउन कांच का forty one point one four है और हीरे का सबसे कम होता है चौबीस दशमलव चार एक। तो क्रांतिक कोण का यहाँ पे परावर्तन से सीधा सीधा कनेक्शन है, मतलब रिफ्लेक्ट करने की जो प्रवृत्ति है वो किसमें ज़्यादा होगी, वो यहाँ पर हीरे के अंदर ज़्यादा होगी। ठीक, तो इसे हमने देखा। इसके बाद लास्ट क्वेश्चन को देखते हैं 100। यहाँ पर इनकरेक्ट ऑप्शन आपको चूज करना है। तो shining of diamond, total internal reflection, मतलब कौन सी घटना किस वैज्ञानिक विधि से जुड़ी हुई है वो आपको देखना था। मरीचिका जो होती है उसमें प्रकीर्णन जिम्मेदार होता है, तारों के टिमटिमाने में अपवर्तन की घटना उत्तरदायी होती है और साबुन के बुलबुले का जो रंग होता है वो काफ़ी कलरफुल इंद्रधनुषी दिखाई देता है, तो उसके पीछे जो व्यतिकरण की घटना होती है वो उत्तरदायी होती है। इसका जो अंग्रेजी वर्जन है उसको देख लीजिएगा। यहाँ पे प्रकाश की अलग अलग प्रवृत्तियाँ होती हैं, उसमें टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन आप देख रहे हैं, स्कैटरिंग देख रहे हैं, रिफ्रैक्शन देख रहे हैं और इंटरफियरेंस देख रहे हैं। बताइए कौन सा इसमें से गलत है।
तो इसे अगर आप देखें तो इसका करेक्ट आंसर बी वाला हो जाएगा। मरीचिका का जो प्रकीर्णन दिया हुआ है, प्रकीर्णन की वजह से नहीं होती है, बल्कि सेम वही प्रोसेस होता है जो हीरे के चमकने में होता है। पूर्ण आंतरिक परावर्तन मतलब अपने ऊपर पड़ने वाले लगभग पूरे प्रकाश का। यहाँ पे ऐसा तो नहीं कह सकते कि पूरा समूचा प्रकाश ही वापस लौटा देता है, लेकिन मैक्सिमम जो लाइट के लाइट का अमाउंट होता है उसको ये रिफ्लेक्ट कर देता है। इसी को कहा जाता है टोटल इंटरनल रिफ्लेक्शन। और आप जानते हैं कि कोई भी चीज़ वो जितनी चमकदार दिखाई देती है वो इसी बात पर निर्भर करता है कि वो कितनी मात्रा में प्रकाश का परावर्तन कर रही है। जितना ज़्यादा प्रकाश को रिफ्लेक्ट करेगी उतनी ही ज़्यादा चमकीली दिखाई देगी। तो ये मिरेज की जो घटना होती है जिसको कि मरीचिका कहा जाता है, मरीचि मतलब हिरन होता है। तो मरीचिका की घटना में होता यह है कि हिरन के बारे में कहानी है कि उसको भ्रम हो जाता है कि रेगिस्तान में कहीं दूर पानी की नदी बह रही है, झील है, और वहां तक वो दौड़ के जाता है तो वहां बालू उसको सिर्फ दिखाई देता है। तो ऐसा भ्रम होता है, मतलब धूप के प्रभाव से बालू जो है वो रिफ्लेक्ट करता है प्रकाश को और वहां पे भ्रम जैसी स्थिति पैदा होती है। और वही हाल यहाँ हीरे के चमकने का भी है। बाकी जो तारों की टिमटिमाने की घटना है तो उसमें वायुमंडल की जो परतें हैं उसके बीच में अपवर्तन की घटना होती है। तो इसका बी वाला आंसर इसमें रॉन्ग है और वही हमें चुनना था। तो यहाँ तक हमने ये जो टेस्ट है इसे कंप्लीट किया है और ऐसी श्रृंखला आपको लगातार जारी रहेगी, मिलती रहेगी। बने रहिए हमारे साथ और तब तक के लिए नमस्कार।